Hello friends, welcome to study tricks. दोस्तों, अगर आप लोग UP लेखपाल के एग्जाम को देने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होने वाली है। फ्रेंड्स, इसमें हम gram samaj evam vikas के 400 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जो कि हम पूजा पब्लिकेशन से लिए हैं। फ्रेंड्स, ये सारे क्वेश्चन पूजा पब्लिकेशन के आज हम इस बुक से, इस वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। तो ये मास्टर वीडियो होने वाला है। जितनी भी देर में ये वीडियो खत्म होगा, सारे क्वेश्चन आपके 400 प्लस इंपॉर्टेंट हो चुके होंगे। फ्रेंड्स, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। तो अगर आपको इन क्वेश्चन का Pdf लेना है तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, उत्तर प्रदेश में कितने मुख्य जलवायु क्षेत्र हैं? दोस्तों, उत्तर प्रदेश में कुल कितने प्रमुख जलवायु क्षेत्र हैं? तो तीन। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखना है इसको। अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों, भारत में राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाते हैं? तो आपको ध्यान रखना है चौदह दिसंबर को। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आशा योजना का संबंध है। दोस्तों, अगर आप गांव में रहते होंगे तो आपने देखा होगा, आशा एक पद होता है गांव के अंदर, जो गांव में स्वास्थ्य संबंधी सुविधाएं उपलब्ध कराती है। तो इसके में ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, सामाजिक स्वास्थ्य स्वास्थ्य कार्यकर्ता से। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट किस राज्य में है? दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश के रीवा में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन पशुपालन से संबंधित योजना है? दोस्तों, इनमें से कौन सी योजना पशुपालन से संबंधित है? तो सबसे पहले है खुर खुरपाकाररोधी योजना, तो ये भी पशुपालन से संबंधित है। अगली है पशु चारा योजना विकास योजना, ये भी इससे संबंधित है। और दूसरी ऑपरेशन फ्लड, तो ये भी पशुपालन से संबंधित है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी, आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, अनाज उत्पादन के मामले में भारत में प्रथम स्थान पर है। दोस्तों, अनाज उत्पादन के मामले में भारत में सबसे पहले नंबर पर कौन सा राज्य आता है? तो आपको ध्यान रखना है उत्तर प्रदेश। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में पान उत्पादन के लिए कौन सा जिला विशेष रूप से प्रसिद्ध है? दोस्तों, उत्तर प्रदेश के अंदर विशेष रूप से पान के लिए सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध जिला कौन सा है? तो आपको ध्यान रखना है महोबा। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सब्जियों में भारत में सर्वाधिक उत्पादित होने वाली सब्जी है। तो भारत के अंदर सबसे ज़्यादा किस सब्जी का उत्पादन होता है? आपको ध्यान रखना है किसका होता है, तो बैगन का। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, बैगन।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, पशुपालन के मामले में भारत विश्व में किस स्थान पर है? दोस्तों पशुपालन के मामले में भारत के अंदर सर्वाधिक पशु पाले जाते हैं, तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, पहले स्थान पर, यानी कि प्रथम। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत का सर्वाधिक दुग्ध उत्पादक राज्य है। तो ये क्वेश्चन तो आपको पता ही होगा, भारत में सबसे ज़्यादा दूध का उत्पादन कहाँ से होता है? उत्तर प्रदेश से। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, तो ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारत में कुल कृषि निर्यात में सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र का रहता है? दोस्तों भारत में कुल कृषि कृषि क्षेत्र निर्यात से योगदान सर्वाधिक किस राज्य किससे रहता है? तो आपको फ्रेंड्स ध्यान रखना है किससे रहता है, तो समुद्री उत्पाद से। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, समुद्री उत्पाद। अगला क्वेश्चन है, निर्धनता के विस्तार का अनुमान भारत में कौन सी संस्था लगाती है? दोस्तों निर्धनता का अनुमान भारत के अंदर कौन लगाता है? तो आपको ध्यान रखना है राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण संगठन और योजना आयोग। तो इसमें हमारा ए और सी ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, ए और सी दोनों। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन गरीबी रोधी नीति से संबंधित है? दोस्तों इनमें से कौन सा गरीबी रोधी से संबंधित है? तो सबसे पहला है आर्थिक प्रगति का प्रोत्साहन, तो ये भी इससे इसके लिए करेक्ट है। अगला है मानव विकास को प्रोत्साहन, ये भी सही है। गरीबी उन्मूलन के लक्ष्य आधारित कार्यक्रम, तो ये सब क्या है, गरीबी रोधी नीति से संबंधित है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, सभी सत्य हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व में एचआईवी प्रभावित व्यक्तियों की आबादी वाला दूसरा सबसे बड़ा देश है। दोस्तों दूसरा सबसे बड़ा देश कौन सा है? अमेरिका। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आयुष संबंधित है। दोस्तों आयुष किससे संबंधित है आपको बताना है। तो ये आयुर्वेद योगा से संबंधित है, नेचुरो नेचुरोपैथी यूनानी से भी संबंधित है और सिद्ध होम्योपैथी से भी संबंधित है। तो इसमें सभी तरह के ये आ जाते हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, सभी सत्य हैं। अगला क्वेश्चन है, विजन दो ट्वेंटी ट्वेंटी योजना संबंधित है। दोस्तों विजन ट्वेंटी ट्वेंटी योजना किससे संबंधित है? तो ये गरीबी से संबंधित है। आप ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निर्धनता निर्धनता में भारत के किस राज्य का अनुपात सबसे अधिक है? दोस्तों निर्धनता में भारत में किस राज्य का अनुपात सर्वाधिक है? तो आप ध्यान रखेंगे किसका सर्वाधिक है, तो बिहार का। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, बिहार। अगला क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश में लगभग कितने प्रतिशत लोग गरीबी रेखा की से गरीबी रेखा गरीबी की सीमा रेखा से नीचे निवास करते हैं? फ्रेंड्स कितने करते हैं आपको ध्यान रखना है, चालीस पॉइंट छप्पन परसेंट, यानी कि ऑप्शन नंबर इसमें हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। तो आप इसको ध्यान रखेंगे।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में सबसे कम गरीबी अनुपात है। तो भारत के अंदर सबसे कम गरीबी अनुपात किस राज्य में है? आपको ध्यान रखना है पंजाब के अंदर। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लकड़ वाला फॉर्मूला संबंधित है। दोस्तों लकड़ वाला फॉर्मूला किससे संबंधित है? तो आप इसको ध्यान रखेंगे निर्धनता से, यानी कि गरीबी से। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गरीबी अनुमान से निम्न में से कौन अर्थशास्त्री संबंधित है? दोस्तों कौन इससे संबंधित है? तो आपको फ्रेंड्स ध्यान रखना है, डंडेकर रथ भी संबंधित है और पी के वर्धन भी और बी एस मिन्हास भी, तो इसमें तीनों ही संबंधित है, तो इसमें ऑप्शन डी करेक्ट होगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, ग्रामीण गरीबी का मूल कारण है। दोस्तों ग्रामीण गरीबी का मूल मूल कारण क्या है? तो कृषि के आर्ध संपत्ति उत्पाद संबंधी का होना सही है, ये भूमि सुधारों का अपर्याप्त प्रभाव है और बढ़ती जनसंख्या है। तो तीनों ही क्या ग्रामीण गरीबी के मूल कारण हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, आम आदमी बीमा योजना शुरू की गई। दोस्तों आम आदमी बीमा योजना कब शुरू की गई थी? तो आपको ध्यान रखना है 2 अक्टूबर 2007 को। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नाबार्ड की स्थापना किस समिति की सिफारिश के आधार पर की गई थी? दोस्तों नाबार्ड की, नाबार्ड एक बैंक है ग्रामीण इलाके के लिए, तो इसकी जो स्थापना की गई थी उन्नीस सौ बयासी में की गई थी, आपको ध्यान रखना है। और किस समिति की सिफारिश पर की गई थी? तो आपको फ्रेंड्स ध्यान रखना है, ये की गई थी शिवा रमन कमेटी के सिफारिश पर। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कुटीर ज्योति योजना संबंधित है। दोस्तों कुटीर ज्योति योजना किससे संबंधित है? तो ध्यान रखेंगे ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों को विद्युत उपलब्ध कराने से। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, तो ध्यान रखेंगे इसको भी। अगला क्वेश्चन है हमारा, COPART council of advancement of people of people's action and rural technology का मुख्यालय कहाँ है? यानी कॉपार्ट का इसे शॉर्ट में बोलेंगे कॉपार्ट, तो इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है आपको फ्रेंड्स बताना है। तो इसका मुख्यालय है नई दिल्ली के अंदर। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आर्थिक विकास की माप के लिए निम्न में से कौन बेहतर माप है? दोस्तों इनमें से कौन सी बेहतर माप है आपको बताना है। तो ये क्या है? राष्ट्रीय आय। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, राष्ट्रीय आय। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ट्राइसेम कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य क्या था? दोस्तों ट्राइसेम का कार्यक्रम का जो मुख्य उद्देश्य था इनमें से कौन सा था? तो ग्रामीण युवाओं को स्वरोजगार हेतु प्रशिक्षण देना, यानी उन्हें ट्रेनिंग देना। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, नाबार्ड जो ग्रामीण विकास के लिए ऋण देता है वो क्या है? दोस्तों इजी क्वेश्चन है, वो क्या एक बैंक है। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में की गई थी, तो आप ये भी ध्यान रखेंगे।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में हरित क्रांति सफल रही। तो भारत में हरित क्रांति किसके लिए सर्वाधिक सफल रही थी? तो सबसे ज़्यादा किसके लिए रही थी? गेहूं और चावल के लिए। अगर आपसे पूछे इन दोनों में से किस किसके लिए सबसे ज़्यादा रही थी, तो आप ध्यान रखेंगे गेहूं के लिए। हरित क्रांति की शुरुआत भारत के अंदर उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में की गई थी और भारत में हरित क्रांति के जनक किसे कहते हैं? Doctor M S Swaminathan. तो आप इसको भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य था। दोस्तों पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था, तो आपको बताना है। तो इसका निर्धनता उन्मूलन करना और और क्या आर्थिक आत्मनिर्भरता बनना। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त दोनों। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि तथा ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में की गई थी? दोस्तों किस पंचवर्षीय योजना में इसकी की गई थी? आप ध्यान रखेंगे छठी पंचवर्षीय योजना में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में गठित पहली सहकारी समितियां थी। दोस्तों भारत में पहली में गठित पहली सहकारी समितियां कौन सी थी? आपको फ्रेंड्स ध्यान रखना है। तो कौन सी बनी थी? साझा समितियां। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। तो आप इसको ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, भारत में बेरोजगारी की समस्या मूलतः है। दोस्तों भारत के अंदर बेरोजगारी की समस्या मूलतः कैसी है? तो आप ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, संरचनात्मक। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, संरचनात्मक। अगला क्वेश्चन है हमारा, औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम किस देश में हुई? दोस्तों औद्योगिक क्रांति विश्व में सर्वप्रथम किस देश में हुई थी? आप ध्यान रखेंगे इंग्लैंड के अंदर। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में जोतों का औसत आकार निरंतर घटने के क्या कारण हैं? तो आपको ये दिए गए हैं। पहला है इसमें उत्तर उत्तराधिकार के नियम, नेक्स्ट चकबंदी, अगला है कृषि का यंत्रीकरण और चौथा है भूस्वामित्व का भूस्वामित्व की ललक। तो फ्रेंड्स इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? इसमें केवल हमारा पहला और चौथा सही है। तो ये क्या है? और जोतों का आकार में निरंतर घटने का मुख्य कारण है। तो ऑप्शन नंबर हमारा इसमें सी करेक्ट हो जाएगा, एक एवं चार। अगला क्वेश्चन है हमारा, ऐसा कौन सा गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम चलाया गया जिससे जिसमें बैंकों की भूमिका महत्वपूर्ण थी? दोस्तों कौन सा ये ऐसा कार्यक्रम था ये? तो ये था I R D P. तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखना है इसको। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत दिया गया था? दोस्तों किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत दिया गया था? आपको ध्यान रखना है, पांचवी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत ये नारा दिया गया था। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान स्थित है। दोस्तों राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? आपको ध्यान रखना है, तो ये हैदराबाद में स्थित है। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा।
तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन तो इसके ऑप्शन ही मिट चुके हैं। खादी एवं ग्रामीण उद्योग आयोग की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत की की गई थी? तो फ्रेंड्स इसके ऑप्शन गायब हैं, इसके ऑप्शन तो आप इसका आंसर ध्यान रख सकते हैं। ये इसका, ये दूसरी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत वो की गई थी इसकी स्थापना, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। कौन सी पंचवर्षीय योजना? दूसरी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सा कर पंचायतों द्वारा एकत्रित किया जाता है? दोस्तों इनमें से कौन सा कर पंचायतों द्वारा एकत्रित किया जाता है? तो आप ध्यान रखेंगे मेलों पर कर। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, मेलों पर कर। अगला क्वेश्चन है, अर्थव्यवस्था के विकास के लिए केंद्रीकृत नियोजन सर्वप्रथम किस देश में अपनाया गया था? दोस्तों किस देश में अपनाया गया था? आपको ध्यान रखना है सोवियत संघ में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, तो ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस क्षेत्र में सहकारी इकाइयों ने तीव्र गति से विकास किया है? दोस्तों किसने किया है? आपको ध्यान रखना है, तो ये किया है चीनी। तो ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, चीनी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किस वर्ष किया गया था? दोस्तों राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था? तो आप ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ बावन में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक यानी कि सिडबी, सिडबी का मुख्यालय कहाँ है? दोस्तों सिडबी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो आपको ध्यान रखना है उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के अंदर। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम का प्रारंभ कब हुआ था? दोस्तों ऑपरेशन फ्लड का कार्यक्रम का प्रारंभ कब हुआ था? 1970 में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत की प्रमुख खाद्य फसल है। दोस्तों भारत की प्रमुख खाद्य फसल कौन सी है जो सबसे ज़्यादा मतलब खाद्य में यूज़ की जाती है? तो आपको ध्यान रखना है चावल। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, चावल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय बाल श्रम उन्मूलन प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन हैं? दोस्तों राष्ट्रीय बाल श्रम उन्मूलन प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन हैं? तो आपको ध्यान रखना है श्रम मंत्री होते हैं। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में किस प्रकार के रासायनिक उर्वरकों की खपत सर्वाधिक है? दोस्तों किस प्रकार की है? तो आप ध्यान रखेंगे नाइट्रोजन, नाइट्रोजन युक्त की होती है। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस संस्था का संबंध भारत की कृषि एवं ग्रामीण वित्त की आवश्यकता तक ही सीमित है? दोस्तों किसका सीमित है? तो इसका आपको ध्यान रखेंगे नाबार्ड बैंक की। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अनवरत योजना किस अवधि के लिए बनाई गई थी? दोस्तों अनवरत योजना किस अवधि के लिए बनाई गई थी? आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स, तो ये बनाई गई थी 1978 से तिरासी तक। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में लघु उद्योग की परिभाषा किस पर आधारित है? दोस्तों भारत में लघु उद्योग की परिभाषा किस पर आधारित है? तो आपको ध्यान रखना है, तो किसी इकाई में संयंत्रों और यंत्रों के निवेश से, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में भूमि क्षेत्र का लगभग कितना भाग वन से आच्छादित है? दोस्तों भारत में भूमि का कितना भाग अच्छा वनों से आच्छादित है? तो आप ध्यान रखेंगे एक बटा पाँच। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। और दोस्तों होना कितना चाहिए? तो आपको ध्यान रखना है एक बटा तीन होना चाहिए, है कितना? एक बटा पाँच। ऑप्शन नंबर इसमें सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कृषि मूल्य आयोग और भारतीय खाद्य निगमन स्थापित हुए। दोस्तों ये कब स्थापित हुए थे? तो आपको ध्यान रखना है उन्नीस सौ पैंसठ में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अंत्योदय कार्यक्रम का उद्देश्य क्या था? दोस्तों अंत्योदय कार्यक्रम का उद्देश्य क्या था? तो आपको ध्यान रखना है गरीबों में सबसे अधिक गरीबों को, मतलब गरीब गरीबों में सबसे अधिक गरीबों की मदद करना। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में जनसंख्या वृद्धि के इतिहास में कौन सा वर्ष महाविभाजन का वर्ष कहलाता है? दोस्तों कौन सा वर्ष कहलाता है? तो आपको ध्यान रखना है उन्नीस सौ इक्कीस। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नीली क्रांति का संबंध किस निम्न निम्न में से किससे है? तो नीली क्रांति का संबंध किससे है? आपको ध्यान रखना है मत्स्य पालन से। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, ग्रामीण विद्युतीकरण निगम की स्थापना कब हुई? दोस्तों ग्रामीण विद्युतीकरण निगम की स्थापना कब हुई थी? आपको ध्यान रखना है, तो ये हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर में। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में सहकारी आंदोलन का प्रादुर्भाव कब हुआ? फ्रेंड्स कब हुआ था ये? उन्नीस सौ चार में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मानवीय विकास सूचकांक का तत्व नहीं है? दोस्तों कौन सा नहीं है आप ध्यान रखेंगे, तो निर्धनता रेखा से नीचे लोगों की संख्या। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें सी करेक्ट हो, सॉरी ए करेक्ट हो जाएगा, तो ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा लक्ष्य आर्थिक रूप से पिछड़े अल्पविकसित देशों का सूचक है? दोस्तों कौन सा लक्ष्य इसके लिए है? तो उच्च जन्म दर, उच्च निरक्षरता और कृषि पर जनसंख्या का अधिक दबाव, तो ये तीनों ही क्या है? अल्प विकसित देशों का सूचक यानी पिछड़े होने का कारण है। तो इसमें ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक अभी तक स्थापित नहीं किए गए? दोस्तों भारत में किस राज्य में अभी तक ग्रामीण बैंक स्थापित नहीं किए गए हैं? तो आपको ध्यान रखना है, दो राज्य हैं, सिक्किम और गोवा। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है भूमि विकास बैंक। दोस्तों भूमि विकास बैंक क्या है, इसके बारे में दे रखा है। तो पहला है किसानों की दीर्घकालीन वित्तीय आवश्यकताओं की पूर्ति करना। नेक्स्ट है कि राज्य स्तर पर केंद्रीय भूमि विकास बैंक होते हैं। नेक्स्ट है जिला स्तर पर प्राथमिक भूमि विकास बैंक होते हैं। तो भूमि विकास बैंक के लिए तीनों ही क्या हैं, ये सत्य हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। तो ध्यान रखेंगे आप। अगला क्वेश्चन है रोजगार गारंटी योजना सर्वप्रथम किस राज्य में लागू की गई? दोस्तों किस, किस प्रदेश में लागू की गई थी? तो आप ध्यान रखेंगे महाराष्ट्र के अंदर। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, महाराष्ट्र की रोजगार गारंटी योजना कब लागू हुई? दोस्तों ये कब लागू हुई थी? तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ये हुई थी उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इंदिरा आवास योजना कब प्रारंभ की गई? दोस्तों इंदिरा आवास योजना प्रारंभ कब की गई थी? तो आप ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ पिचासी छियासी में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है इंदिरा आवास योजना। दोस्तों इंदिरा आवास योजना के बारे में दे रखा है, तो कौन सा कथन इसमें सही होगा? तो पहला है उन्नीस सौ नवासी नब्बे में इसे जे आर बाई से बाई से मिला दिया गया। अगला है उन्नीस सौ छियानवे में जे आर बाई से पृथक कर स्वतंत्र योजना के रूप दिया गया। नेक्स्ट है उन्नीस सौ पचासी छियासी में इसे R L I G P की एक उपयोजना के रूप में लागू किया गया। तो इसमें इंदिरा आवास योजना के लिए तीनों ही कथन क्या हैं, सत्य हैं। तो ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय पेयजल मिशन की स्थापना कब की गई? दोस्तों राष्ट्रीय पेयजल मिशन की स्थापना कब की गई थी? तो आप ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ छियासी में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है राष्ट्रीय राजीव गांधी पेयजल मिशन। तो राष्ट्रीय राजीव गांधी पेयजल मिशन के बारे में दे रखा है, इसमें कौन सा कथन सही होगा? तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे में लागू की गई थी, ये सही है। नेक्स्ट है संपूर्ण ग्रामीण जनसंख्या को आगामी कुछ वर्षों में पर्याप्त मात्रा में सुरक्षित पेयजल उपलब्ध कराना है, तो ये भी इसके लिए सही है। अगला है अगस्त में उन्नीस सौ पिचासी में इस कार्यक्रम को शहरी विकास मंत्रालय से ग्रामीण विकास विभाग को स्थानांतरित कर दिया गया। तो तीनों ही कथन क्या हैं, राष्ट्रीय राजीव गांधी पेयजल मिशन के लिए सही है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है हमारा, ग्रामीण क्षेत्रों में विकलांगों के लिए उन्नीस सौ छियानवे से चलाई गई है, तो क्या चलाई, कौन सी योजना चलाई गई है? तो आप ध्यान रखेंगे संगम योजना। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम लागू किया गया। दोस्तों राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम कब लागू किया गया? तो आप फ्रेंड ध्यान रखेंगे, तो इसे लागू किया गया पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ निन्यानवे से। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अन्नपूर्णा योजना केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा प्रारंभ की गई। दोस्तों ये कब प्रारंभ की गई थी? तो आप ध्यान रखेंगे मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे से। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, कस्तूरबा गांधी शिक्षा योजना वहाँ लागू है जहाँ, तो कहाँ पर लागू है आपको फ्रेंड ध्यान रखना है। तो ये महिला साक्षरता दर बहुत कम है और 15 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे से लागू की गई है, ये भी इसके लिए सही है। अगला है, बालिका शिक्षा को प्रोत्साहित कर देने का मुख्य उद्देश्य है, तो ये भी इसके लिए सही है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, कुटीर ज्योति कार्यक्रम लागू हुआ। दोस्तों कुटीर ज्योति कार्यक्रम कब लागू हुआ था आप ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कुटीर ज्योति कार्यक्रम, तो कुटीर ज्योति कार्यक्रम के बारे में आपको बताना है इनमें से कौन सा कथन सही है। तो पहला है, हरिजन आदिवासी परिवार व गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले ग्रामीण परिवारों परिवारों के जीवन स्तर पर सुधार के लिए सही है। ये भारत सरकार की योजना है तो ये भी सही है। उक्त परिवारों की एक बत्ती कनेक्शन दिया जाता है तो ये भी इसके लिए सही है। तो इसमें तीनों ही कथन हमारे क्या हो गए, सत्य हैं। तो ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, सांसद स्थानीय क्षेत्र विकास योजना कब लागू हुई? दोस्तों सांसद स्थानीय क्षेत्र विकास योजना कब लागू हुई? तेईस दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री रोजगार योजना कब लागू हुई? दोस्तों प्रधानमंत्री रोजगार योजना कब लागू हुई तो आपको ध्यान रखना है दो अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को। ऑप्शन नंबर हमारा भी इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालिका समृद्धि योजना कब लागू हुई? दोस्तों बालिका समृद्धि योजना कब लागू हुई आपको ध्यान रखना है, तो ये भी दो अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे को। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जमींदारी उन्मूलन के पूर्व लेखपाल का नाम था। दोस्तों भारत में जमींदारी उन्मूलन से पूर्व लेखपाल को किस नाम से जाना जाता था? पटवारी। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लेखपाल के पास, तो इसमें आपको बताना है लेखपाल के बारे में, तो कृषकों की खेती संबंधी सारे कागजात रहते हैं, तो ये सही है। अगला है, प्रायः हर गांव में एक लेखपाल रहता है, तो ये भी इसके लिए सही है। अगला है, किसानों के खेतों तथा उनके उनकी कृषि के संबंध की में पूरी सूचना रखता है कौन? लेखपाल। तो ये तीनों ही कथन, तीनों ही ऑप्शन लेखपाल के लिए सही है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गांव में गांव के नक्शे को क्या कहते हैं? दोस्तों गांव के नक्शे को हम क्या कहते हैं? शजरा। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। तो शजरा कपड़े का होता है जिस पर गांव का नक्शा बना होता है। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शजरा क्या है? दोस्तों शजरा के बारे में बताना है, तो ये कपड़े पर छपा रहता है, तो ये बिल्कुल सही बात है। खेत तथा उसके नंबर रहते हैं, तो ये भी इसके लिए सही है। लेखपाल अपने हलके में वर्ष में तीन बार निरीक्षण करता है, तो ये भी इसके लिए सही है। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जोतबही है। दोस्तों जोतबही क्या होती है, तो इसके बारे में आपसे पूछा गया है। तो ये एक पासबुक होती है, सही है, और एक सार्वजनिक प्रालेख होता है, तो ये दोनों ही ऑप्शन इसके लिए सही हैं। तो ऑप्शन नंबर हमारा इसमें सी करेक्ट हो जाएगा, दोनों सत्य हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, जोतबही यूपी लैंड एक्ट 1901 की किस धारा के अंतर्गत जारी की जाती है? दोस्तों किस धारा के अंतर्गत जारी की जाती है, आप, आपको ध्यान रखना है। तो 33, ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, जोतबही में कितने पन्ने होते हैं? दोस्तों जोतबही में कितने पन्ने होते हैं, आपको ध्यान रखना है 16 पन्ने। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इंदिरा महिला योजना कब प्रारंभ हुई? दोस्तों इंदिरा महिला योजना कब प्रारंभ हुई, आपको फ्रेंड्स ध्यान रखना है, तो 20 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे से। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, इंदिरा महिला योजना क्या है? तो इंदिरा महिला योजना क्या है, गाँव तथा शहरी झुग्गी बस्तियों में महिला समूह समूह गठित करते हैं, तो इसके लिए सही है। अगला है, ये आंगनबाड़ी स्तर पर स्थापित इंदिरा महिला केंद्र के सहयोग से काम करते हैं, तो ये भी सही है। अगला है, इस योजना का मुख्य उद्देश्य महिलाओं में जागरूकता लाना है, तो ये भी इसके लिए सही है। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बालवाड़ी पोषाहार कार्यक्रम क्या है? दोस्तों बालवाड़ी पोषाहार कार्यक्रम क्या है, तो आपको ध्यान रखना है, ये 3 से 5 वर्ष की आयु के बच्चों को पूरक पोषाहार एवं मनोरंजन सुविधाएं देना है, तो ये इसके लिए सही है। अगला, ये प्रोग्राम वर्ष 1970-71 में प्रारंभ किया गया था, तो ये भी इसके बारे में सही है। अगला, ये कार्यक्रम राष्ट्रीय स्तर के स्वयंसेवी संगठनों द्वारा लागू किया जाता है, तो ये भी इसके लिए ही सही है। तो इसमें तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एम डी एम कब लागू किया गया? दोस्तों एम डी एम कब लागू किया गया, आपको ध्यान रखना है, तो ये उन्नीस पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचानवे से। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 20 सूत्री कार्यक्रम सर्वप्रथम कब लागू किया गया था? दोस्तों 20 सूत्री कार्यक्रम को कब लागू किया गया था? 1975 से। और इसे किसने लागू किया था? प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कृषि श्रम श्रमिक सामाजिक सुरक्षा योजना सर्वप्रथम कब लागू की गई थी? दोस्तों इसे कब लागू किया गया था? तो 2001 से। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, 2001 से। अगला क्वेश्चन है, जनश्री बीमा योजना कब लागू की गई? दोस्तों जनश्री बीमा योजना कब लागू की गई, आपको ध्यान रखना है, तो 10 अगस्त उन दो हज़ार बीस से, दो हज़ार से, सॉरी 10 अगस्त 2000 से। ऑप्शन नंबर हमारा ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जनश्री बीमा योजना क्या है? फ्रेंड्स जनश्री बीमा योजना क्या है? तो शहरी व ग्रामीण दोनों क्षेत्रों में लागू है, ये सही है। 18 से 60 वर्ष की आयु वर्ग के लोग आते हैं, तो ये भी इसके बारे में सही है। नेक्स्ट है, प्रीमियम राशि नाम मात्र की रखी गई है, तो ये भी इसके बारे में सही है। तो इसमें तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना का शुभारंभ कब हुआ? तो दोस्तों संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना का शुभारंभ कब हुआ था? 20 सितंबर 2001 से। ऑप्शन नंबर हमारा सी सॉरी ए करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, सामुदायिक विकास कार्य सीडीपी कब प्रारंभ हुआ? दोस्तों ये कब प्रारंभ हुआ? उन्नीस सौ बावन में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, उन्नीस सौ बावन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हरित क्रांति का मुख्य उद्देश्य क्या था? फ्रेंड्स हरित क्रांति का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो कृषि उत्पादन में वृद्धि करना। तो यही क्या है इसके लिए ऑप्शन करेक्ट है। ऑप्शन नंबर में ये करेक्ट हो जाएगा, कृषि उत्पादन में वृद्धि करना, ये हरित क्रांति का उद्देश्य था। उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में इसकी शुरुआत की गई, तो आप ये भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सीमांत कृषक एक कृषि श्रमिक एजेंसी क्या है? दोस्तों सीमांत कृषक एवं सीमांत कृषक एक कृषि श्रमिक एजेंसी क्या है? तो आपको ध्यान रखना उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में स्थापित हुई है, ये इसके बारे में सही है। नेक्स्ट है, तकनीकी एवं वित्तीय सहायता देने देना मुख्य उद्देश्य था, ये भी सही है। तो उसमें दोनों ही कथन इसके लिए सत्य हैं, तो दोनों सत्य हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, काम के बदले अनाज कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ? फ्रेंड्स काम के बदले अनाज कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ? तो आपको ध्यान रखना उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, ट्राइसेम क्या है? दोस्तों ट्राइसेम क्या है? तो ग्रामीण युवा युवाओं को स्वरोजगार हेतु प्रशिक्षण देना, तो मतलब अपने रोजगार को खुद कर सकें, इस वजह से इनकी ट्रेनिंग दी जाती है, ये सही है इसके बारे में। अगला है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनासी से प्रारंभ की गई, तो ये भी इसके लिए क्या है, सही है। अगला है, गरीब युवा वर्ग के बेरोजगारों बेरोजगारी को दूर करने हेतु वित्त उपलब्ध कराता है, तो ये भी इसके लिए क्या है, सही है। ऑप्शन नंबर इसमें हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है हमारा, एन आर ई पी कब लागू की गई? दोस्तों एन आर ई पी कब लागू की गई? आपको ध्यान रखना है उन्नीस सौ अस्सी में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, D W C R A कब लागू की गई? दोस्तों D W C R A कब लागू की गई? आपको ध्यान रखना है उन्नीस सौ बयासी में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लोक कार्यक्रम एक ग्रामीण प्रौद्योगिकी विकास परिषद है। दोस्तों कौन सा इनमें? तो आपको ध्यान रखना है कॉपॉट। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कॉपॉट, कॉपॉट के बारे में दिया गया है, तो पहला है इसमें एक सितंबर उन्नीस सौ छियासी से प्रारंभ हुई, ये सही है। नेक्स्ट इसके लिए ग्रामीण समृद्धि के लिए सहायता प्रदान करना, तो ये भी इसके लिए क्या है, सही है। तो इसमें ऑप्शन दोनों ही करेक्ट है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, दोनों सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम क्या है? दोस्तों प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम क्या है आपको ध्यान रखना है, तो उन्नीस सौ अट्ठासी में प्रारंभ किया गया, ये सही है। ग्रामीण समृद्धि के लिए सहायता प्रदान करना, तो ये भी इसके लिए क्या है, सही है। तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों सत्य हैं।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें दिया गया है क्या सत्य है, तो आपको बताना है इनमें से क्या सत्य है। तो पहला है जवाहर रोजगार योजना अप्रैल उन्नीस सौ नवासी से प्रारंभ हुई थी, ये ग्रामीण बेरोजगारी दूर करने से संबंधित थी, तो ये इसके बारे में क्या है, सही है। अगला है नेहरू रोजगार योजना अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी से संबंधित थी, ये नगरीय क्षेत्रों के बेरोजगारों को रोजगार देने से संबंधित थी। तो दोनों ही ऑप्शन क्या है इसमें करेक्ट हो जाएंगे, ए और बी दोनों सत्य हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जिला ग्रामीण विकास एजेंसी की स्थापना हुई, तो जिला ग्रामीण विकास एजेंसी की स्थापना फ्रेंड्स कब हुई थी? तो उन्नीस सौ तिरानवे में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, उन्नीस सौ तिरानवे। अगला क्वेश्चन है, बाल श्रम उन्मूलन योजना कब प्रारंभ की गई? फ्रेंड्स बाल श्रम उन्मूलन योजना कब प्रारंभ की गई थी? आपको ध्यान रखना है पंद्रह अगस्त पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे से। तो ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अन्नपूर्णा योजना क्या है? दोस्तों अन्नपूर्णा योजना क्या है? तो उन्नीस मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे को प्रारंभ की गई, सही है। नेक्स्ट है, वृद्ध नागरिकों को निःशुल्क अनाज देने का देना मुख्य उद्देश्य था, ये भी इसके बारे में सही है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, दोनों सत्य हैं। तो अन्नपूर्णा योजना में वृद्ध लोगों को निःशुल्क अनाज दिया जाता था और उन्नीस मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे में प्रारंभ की गई थी, तो आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास कोष कब गठित हुआ? फ्रेंड्स राष्ट्रीय ग्रामीण विकास कोष कब गठित हुआ? तो आपको ध्यान रखना है फरवरी उन्नीस सौ चौरासी में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सी आर एस पी है। दोस्तों सी आर एस पी क्या है? तो आपको ध्यान रखना है केंद्रीय ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम है एक। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम है क्या है? दोस्तों केंद्रीय ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम क्या है? तो उन्नीस सौ छियासी में प्रारंभ हुआ था, सही बात है। अगला है, उद्देश्य इसका क्या था? तो ग्रामीण ग्रामीण गरीबों के जीवन की गुणवत्ता में सुधार लाना। नेक्स्ट इसके लिए महिलाओं की एकता व स्वाभिमान को बनाए रखने का मुख्य उद्देश्य था, तो ये भी सही है। तो ग्रामीण केंद्रीय ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम का ये के लिए तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर इसमें हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। दोस्तों ये इस तरह के क्वेश्चन है कि आपके एक क्वेश्चन से चार पांच क्वेश्चन तैयार हो जा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि अब आपसे एग्जाम में इस तरह के इतने कठिन तो क्वेश्चन नहीं आएंगे, तो इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल प्रोग्राम चलाया गया। दोस्तों राष्ट्रीय ग्रामीण पेयजल मिशन कब चलाया गया? तो आपको ध्यान रखना है उन्नीस सौ छियासी में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अनियमित वर्षा वितरण को एकत्रित करने के लिए रेन वाटर हार्वेस्टिंग बनाया गया। फ्रेंड्स ये कहाँ बनाया गया? तो आपको ध्यान रखना है मिजोरम में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निर्मम पुरस्कार ग्राम क्या है? दोस्तों निर्मम पुरस्कार क्या है, ग्राम क्या है, तो आपको ध्यान रखना है। पंचायती राज संस्थाओं को प्रोत्साहित करने हेतु दिया जाता है, सही बात है। और ग्रामीण क्षेत्रों में सफाई हेतु चलाया गया है, तो ये भी इसके लिए क्या है, सही है। तो दोनों ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे, दोनों सही है, ए और बी दोनों सही, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ग्रामीण विकास के राष्ट्रीय संस्थान को कहते हैं। दोस्तों ग्रामीण विकास के राष्ट्रीय संस्थान को क्या कहते हैं, आपको ध्यान रखना है एन आई आर ओ, तो आपको ध्यान रखना है, इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्रामीण विकास की विकास के राष्ट्रीय संस्थान, तो इसमें आपसे पूछा गया है, तो पहला है उन्नीस सौ पैंसठ में स्थापित हुआ, ये भी सही है। दो उपकेंद्र गुवाहाटी पटना में है, तो ये भी इसके लिए सही है। अगला है ग्रामीण विकास हेतु प्रशिक्षण सेमिनार कार्यशालाएं, तो ये भी क्या है, सही है। तो ग्रामीण विकास के राष्ट्रीय संस्थान के संदर्भ में ये तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नरेगा योजना भारत के किस महापुरुष को समर्पित है? इजी क्वेश्चन है दोस्तों, नरेगा योजना किस महापुरुष को समर्पित है? तो महात्मा गांधी को। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। नरेगा की शुरुआत कब हुई? दो फरवरी दो हज़ार छः को। अगला क्वेश्चन है, नरेगा योजना कब शुरू हुई? अगला क्वेश्चन ये, तो इसकी शुरुआत कब हुई दोस्तों? दो फरवरी दो हज़ार छः को। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मनरेगा क्या है? दोस्तों मनरेगा के बारे में आपसे पूछा गया, इनमें मनरेगा क्या है? तो मनरेगा का नाम बदलकर महात्मा नरेगा का नाम बदलकर मनरेगा बदलकर महात्मा गांधी नरेगा दो हज़ार उन्नीस नौ नौ दस में कर दिया गया, तो ये भी सही है। तैंतीस परसेंट महिलाएं इसमें भागीदारी होती हैं, तो ये भी इसके लिए सही है। सौ दिन की रोजगार गारंटी मिलती है, ये भी सही है। तो ये मनरेगा के बारे में तीनों ही कथन क्या है, तीनों ही ऑप्शन क्या है, करेक्ट है। ऑप्शन इसमें डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसने कहा विनम्रता से दूसरों की सेवा करें और ग्रामीण विकास, पानी, बिजली, भूमि सुधार, मकान, सड़क निर्माण में मदद करें? दोस्तों ये किसने कहा था? तो ये कहा था महात्मा गांधी ने। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा ग्रामीण क्षेत्रों में पेयजल हेतु हैंडपंप लगाएं और जल प्राप्त कर खुशी मनाएं क्योंकि जल ही जीवन है? तो ये किसने कहा था दोस्तों? ये भी कहा था महात्मा गांधी ने। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश की मुख्य हरी खाद फसल है। दोस्तों उत्तर प्रदेश की मुख्य हरी खाद फसल कौन सी है? तो आप ध्यान रखेंगे ढैंचा। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत की बारहवीं पंचवर्षीय योजना कब शुरू हुई? फ्रेंड्स भारत की बारहवीं पंचवर्षीय योजना कब शुरू हुई थी? तो एक अप्रैल दो हज़ार बारह से। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। ये आखिरी पंचवर्षीय योजना थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बारहवीं पंचवर्षीय योजना में कृषि क्षेत्र में कितने प्रतिशत वार्षिक वृद्धि का लक्ष्य रखा गया? दोस्तों कितना लक्ष्य रखा गया था? आपको ध्यान रखना है चार परसेंट। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत की कुल श्रम शक्ति का लगभग कितने प्रतिशत कृषि कार्य में संलग्न है? तो भारत की कुल श्रम शक्ति का लगभग कितने प्रतिशत कृषि कार्य में संलग्न है? आपको ध्यान रखना है, लगभग इसमें ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा पैंसठ परसेंट।
अगला क्वेश्चन है, बागवानी के अंतर्गत निम्न में से क्या क्या आते हैं? दोस्तों बागवानी के अंतर्गत इनमें से क्या आते हैं? तो फल आते हैं, वनस्पति भी आती है और मसाले भी आते हैं। तो इसमें ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय बागवानी मिशन में, दोस्तों राष्ट्रीय बागवानी मिशन के बारे में आपसे पूछा गया है, तो कृषि में विविधीकरण लाने के लिए इसकी शुरुआत की गई थी। अगला है, उच्च मूल्य की बागवानी फसलों की खेती के माध्यम से किसानों की आय बढ़ाना, तो ये भी दोनों क्या थे, इसके उद्देश्य थे। तो ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी सी करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है हमारा, क्या सही है? पहला है, भारत विश्व की भैंस का सत्तावन परसेंट रखता है, बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट है, मवेशी संख्या का सोलह परसेंट भाग रखता है, तो ये भी क्या है, सही है। नेक्स्ट है, भारत भेड़ व बकरी की संख्या के हिसाब से क्रमशः तीसरे व दूसरे स्थान पर है, यानी भेड़ में तीसरे स्थान पर और बकरी में दूसरे स्थान पर है। तो ऑप्शन नंबर इसमें डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी, तीनों ही ऑप्शन क्या है, करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सघन डेयरी विकास परियोजना लागू हुए। दोस्तों सघन डेयरी विकास योजना लागू हुए तो कहाँ पर लागू हुए? तो फ्रेंड्स में ऑपरेशन फ्लड रहित क्षेत्रों में, ये सही है। अगला है पहाड़ी और पिछड़े इलाकों में, तो ये भी इसके लिए क्या है, सही है। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों में, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, भारत भारतीय कॉफ़ी की कौन सी किस्म विश्व में प्रसिद्ध है? दोस्तों कौन सी भारतीय में कॉफ़ी की किस्म प्रसिद्ध है, आपको ध्यान रखना है। तो रोबस्ता और अरेबिका, ये दोनों ही क्या हैं, भारत में प्रसिद्ध हैं, तो दोनों ही किस्में प्रसिद्ध हैं। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें सी करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसान क्रेडिट कार्ड ये योजना कब लागू की गई? दोस्तों किसान क्रेडिट कार्ड योजना कब लागू की गई, तो आपको फ्रेंड ध्यान रखना है कब लागू की गई थी ये, तो उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में कृषि उर्वरकों में एन डी के का तात्पर्य है। तो दोस्तों यहाँ एन पी के होना चाहिए, तो एन पी के का तात्पर्य क्या है, गलत लिखा है इसमें, तो नाइट्रोजन फॉस्फेट पोटास, तो ये तीनों ही क्या है इसमें ऑप्शन नंबर तीनों ही सही है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, डी सभी। तो इसका अनुपात किस अनुपात में लेते हैं आप ध्यान रखेंगे, चार अनुपात दो अनुपात एक, इस अनुपात में इनका यूज़ किया जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में प्रति हेक्टेयर उर्वरक खपत में पहला स्थान है। दोस्तों किसका पहला स्थान है, तो आप ध्यान रखेंगे पंजाब का। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, भारत में निम्न में से किस उर्वरक का उत्पादन होता है? दोस्तों किसका होता है, नाइट्रोजन का भी होता है और फॉस्फेट का भी होता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों, आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, कमान क्षेत्र विकास तथा जल प्रबंधन कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ? दोस्तों कमान क्षेत्र विकास तथा जल प्रबंधन कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ, आप इसको ध्यान रखेंगे, तो उन्नीस सौ चौहत्तर में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सोयाबीन उत्पादन में भारत का प्रथम राज्य है। फ्रेंड्स सोयाबीन उत्पादन में भारत का प्रथम राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण योजना कब प्रारंभ की गई? फ्रेंड्स, राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण योजना कब प्रारंभ की गई? तो अप्रैल 2005 में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किन सड़कों पर उत्तरदायित्व राज्य सरकारों का रहता है? तो किस पे रहता है? राजमार्ग पर रहता है, जिला सड़कों पर रहता है, ग्रामीण सड़कों पर भी रहता है, तो तीनों पर ही रहता है। ऑप्शन नंबर इसमें डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना कब प्रारंभ की गई? दोस्तों, राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना कब प्रारंभ की गई? तो ये 1999 से स्टार्ट हो गई है। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रारंभिक शिक्षा कौन में कौन शामिल है? दोस्तों, प्रारंभिक शिक्षा में कौन शामिल है? कक्षा एक से पाँच तक, कक्षा छः से आठ तक, तो ये दोनों ही शामिल हैं। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें सी करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आत्मनिर्भरता का लक्ष्य था। दोस्तों, आत्मनिर्भरता का लक्ष्य किसमें था? चौथी पंचवर्षीय योजना में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, योजना में कोर सेक्टर से क्या आशय? फ्रेंड्स, योजना में कोर सेक्टर से क्या आशय? तो चयनित आधारित उद्योग, चयनित आधारित उद्योग। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में वर्तमान समय में निर्धनता का अनुमान किस आधार पर किया जाता है? दोस्तों, भारत में निर्धनता का अनुमान किस आधार पर किया जाता है? तो आप फ्रेंड्स ध्यान रखेंगे, ये किया जाता है खुराक कैलोरी के आधार पर। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, खुराक कैलोरी के आधार पर। अगला क्वेश्चन है, भारत में बृहद क्षेत्र का सबसे बड़ा, सबसे पुराना उद्योग है। भारत में बृहद क्षेत्र का सबसे पुराना उद्योग कौन सा है? तो आपको ध्यान रखना है सूती कपड़ा। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ऐसा कौन सा गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम चलाया गया है जिसमें बैंकों की महत्वपूर्ण भूमिका रही है? दोस्तों, किसमें रही है आप ध्यान रखेंगे, तो आईआरडीपी में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, स्टैगफ्लेशन क्या है? दोस्तों, स्टैगफ्लेशन क्या है तो आप ध्यान रखेंगे, तो ये मंदी के साथ मुद्रास्फीति क्या कहलाता है? स्टैगफ्लेशन। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा, सबसे महत्वपूर्ण लघु उद्योग कौन सा है? दोस्तों, भारत का सबसे महत्वपूर्ण लघु उद्योग कौन सा है? तो आप ध्यान रखेंगे हथकरघा उद्योग। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें डी करेक्ट हो जाएगा, हथकरघा उद्योग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हरित क्रांति का लाभ सर्वाधिक किस फसल में हुआ? दोस्तों, हरित क्रांति का सर्वाधिक लाभ किस फसल में हुआ था? गेहूं और धान, और इन दोनों में से सबसे ज़्यादा किस पे हुआ? गेहूं में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की प्रमुख वाणिज्यिक फसल क्या है? दोस्तों, उत्तर प्रदेश की प्रमुख वाणिज्यिक फसल कौन सी है? तो क्या है? गन्ना। तो गन्ना उत्पादन में उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर है, आप ये भी ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा रोजगार परक कार्यक्रम नहीं है? दोस्तों इनमें से कौन सा रोजगार परक कार्यक्रम नहीं है? आप ध्यान रखेंगे तो C R I, option number हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस वित्तीय संस्थान की स्थापना पहले से की गई थी? तो किसकी पहले से की गई थी? आप फ्रेंड्स ध्यान रखेंगे I F C I की। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस मुद्रास्फीति के नियंत्रण की विधि नहीं है? तो इनमें से कौन सी मुद्रास्फीति के नियंत्रण की विधि नहीं है? तो आपको ध्यान रखना है ब्याज की दर कम करना। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम किस योजना की विशेषता थी? दोस्तों किस योजना की विशेषता थी? तो आप ध्यान रखेंगे पांचवी पंचवर्षीय योजना की। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा गरीब एक को गरीब कोई एक आर्थिक वर्ग नहीं, गरीबी बहुत सी आर्थिक परिस्थितियों का परिणाम है? दोस्तों ये कथन किसने कहा था? तो ये कहा था अमर्त्य सेन ने। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्रामीण गरीबी के लिए उत्तरदायी है मुख्यतः। दोस्तों ग्रामीण ग्रामीण गरीबी के लिए प्रमुख रूप से उत्तरदायी क्या है? तो आपको ध्यान रखना है बढ़ती जनसंख्या। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आम आदमी बीमा योजना शुरू की गई। दोस्तों आम आदमी बीमा योजना कब शुरू की गई थी? तो आप ध्यान रखेंगे 2 अक्टूबर 2007 को। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या स्थिरीकरण विषय है। दोस्तों जनसंख्या स्थिरीकरण किसका विषय है? तो आप ध्यान रखेंगे राज्य का। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में पंचायतों का काम विकासखंड स्तर पर देखता है। तो उत्तर प्रदेश में पंचायत में पंचायतों का विकासखंड स्तर पर काम कौन देखता है? तो आप ध्यान रखेंगे ये देखता है कौन? तो ये फ्रेंड्स सहायक विकास अधिकारी भी देखता है और ग्राम विकास अधिकारी भी देखता है। तो इसमें ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, दोनों सत्य हैं। अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज कार्यों का को मंडल स्तर पर परि पर्यवेक्षित करता है। दोस्तों मंडल स्तर पर कौन परीक्षित करता है? तो आप ध्यान रखेंगे उपनिदेशक। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तिहत्तरवां संविधान संशोधन संबंधित है। दोस्तों तिहत्तरवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? तो आप ध्यान रखेंगे पंचायती राज व्यवस्था से। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तिहत्तरवां संविधान संशोधन के प्रावधानों के अनुसार उत्तर प्रदेश में पंचायती राज लागू हुआ। दोस्तों उत्तर प्रदेश के अंदर पंचायती राज कब लागू हुआ था? आप ध्यान रखेंगे 22 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे से। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्राम बाजार योजना है। दोस्तों ग्राम बाजार योजना क्या है? तो आपको ध्यान रखना है वर्ष 2006 में लागू हुई थी, ध्यान रखना है, और ग्राम विकास मंत्रालय द्वारा लागू की गई थी। नेक्स्ट है, ग्रामीण बेरोजगारी व गरीबी दूर करने के मुख्य उद्देश्य था इसका। तो तीनों ही इसके लिए क्या है, सही है। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना। तो प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना के बारे में आपको बताना है। तो दो जुलाई 2006 में लागू किया गया था, इसको ध्यान रखना है। अगला है इसमें ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा क्रियान्वित किया जाता है। अगला है इसमें 40% या इससे अधिक ही दलित आबादी वाले गाँवों में समयबद्ध कार्यक्रम के अंतर्गत प्राथमिकता के आधार पर मूलभूत सुविधाएं मुहैया करने का मुख्य उद्देश्य है। तो ये तीनों ही ऑप्शन इसके बारे में करेक्ट हैं। ऑप्शन नंबर इसमें हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चलो गांव की ओर कार्यक्रम कब लागू किया गया? दोस्तों चलो गांव की ओर कार्यक्रम कब लागू किया गया? तो आप ध्यान रखेंगे 3 फरवरी 2006 को। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चलो गांव की ओर कार्यक्रम किस मंत्रालय की योजना है? दोस्तों ये किस मंत्रालय की योजना है? तो आप ध्यान रखेंगे महिला सशक्तिकरण की। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चलो गांव की ओर कार्यक्रम क्या है? दोस्तों ये राष्ट्रीय महिला आयोग द्वारा प्रारंभ किया गया था, सही बात है। अगला है ग्रामीण महिलाओं में जागरूकता बढ़ाना इसका मुख्य उद्देश्य था, ये भी इसके लिए सही है। अगला है महिलाओं को कानूनी अधिकार, निःशुल्क कानूनी सहयोग व आर्थिक सामाजिक उद्धार की विभिन्न योजनाओं से परिचित करना होता है, ये भी सही है। तो इसमें तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, अल्प ब्याज कृषि ऋण योजना कब लागू की गई? दोस्तों अल्प ब्याज कृषि ऋण योजना कब लागू की गई थी? तो ये कब लागू की गई थी? फरवरी 2006 में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना कब लागू की गई? दोस्तों उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना जून 2001 से लागू है, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2010 को भारत में मनाया गया। तो वर्ष 2010 में भारत में क्या मनाया गया था? तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है क्या मनाया गया था, ग्राम सभा वर्ष। ऑप्शन नंबर इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश को कितने शस्य जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? दोस्तों उत्तर प्रदेश को कितने शस्य जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? 9। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड योजना कब लागू हुई? दोस्तों उत्तर प्रदेश के अंदर ब्लैक ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड योजना कब लागू हुई थी? तो 1987 से। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड संबंधित है। दोस्तों ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड किससे संबंधित है? तो प्राथमिक शिक्षा से। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षा मित्र योजना क्या है? दोस्तों शिक्षा मित्र योजना क्या है तो आपको बताना है। तो ये उन्नीस सौ सत्तानवे में लागू की गई थी, सही ऑप्शन है। प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षकों की कमी को पूरा करना इसका मुख्य उद्देश्य था, तो ये भी क्या इसके बारे में सही है, ए और बी सही है, तो इसमें ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में स्कूल चलो अभियान परियोजना कब लागू की गई? दोस्तों उत्तर प्रदेश में स्कूल चलो अभियान कब प्रारंभ किया गया? तो आप ध्यान रखेंगे 2001 से। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में समग्र ग्राम विकास योजना कब लागू की गई? दोस्तों उत्तर प्रदेश में समग्र ग्राम विकास योजना कब लागू की गई थी? तो आप ध्यान रखेंगे 2003 में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में समेकित बंजर भूमि विकास कार्यक्रम कब से चलाया जा रहा है? दोस्तों ये कब से चलाया जा रहा है? तो आप ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे से। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सेन गुप्ता समिति की स्थापना क्यों की गई थी? फ्रेंड्स सेन गुप्ता समिति की स्थापना क्यों की गई थी? आप ध्यान रखेंगे तो शिक्षित बेरोजगारी की जांच के लिए, तो शिक्षित बेरोजगारी जांच हेतु ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता योजना हेतु किस समिति की स्थापना की गई थी? दोस्तों राष्ट्रीय सामाजिक सहायता योजना हेतु किस समिति की स्थापना की गई थी? तो आप ध्यान रखेंगे बी एन युंगाहार समिति की द्वारा। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शंकरलाल गुरु समिति का गठन क्यों किया गया था? दोस्तों शंकरलाल समिति का गठन क्यों किया गया था? तो कृषि विपणन के लिए किया गया था। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देते हैं, देखते हैं, भगवती समिति संबंधित है। दोस्तों भगवती समिति किससे संबंधित है? तो बेरोजगारी से संबंधित है। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कृषि साख से संबंधित गठित समिति का नाम क्या है? दोस्तों कृषि साख समिति से संबंधित गठित समिति का नाम क्या है? तो आप ध्यान रखेंगे खुसरो समिति। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, खुसरो समिति। अगला क्वेश्चन है, समग्र ग्राम विकास कार्यक्रम यानी कि आईआरडीपी की जांच के लिए किस समिति की स्थापना की गई थी? दोस्तों किस समिति की स्थापना की गई थी? आप ध्यान रखेंगे तो डॉक्टर मेहता समिति की। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट, ए करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दांतेवाला समिति संबंधित थी। दोस्तों दांतेवाला समिति किससे संबंधित थी? बेरोजगारी से। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लघु उद्योगों की साख से संबंधित समिति थी। फ्रेंड्स लघु उद्योगों की साख से साख से संबंधित समिति कौन सी थी? तो आप ध्यान रखेंगे ये थी ए एल कपूर समिति। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, कॉप एग्रीकल्चर प्रोड्यूस लोन योजना कब लागू की गई? दोस्तों ये योजना कब लागू की गई थी? तो 2005 में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, गरीबी का अनुमान है। दोस्तों गरीबी का अनुमान है इनमें से कौन सा आपको ध्यान रखना है? तो ध्यान रखना है जीवन यापन की न्यूनतम आवश्यकताओं की संतुष्टि को क्या कहते हैं? गरीबी। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में योजना आयोग ने सर्वप्रथम गरीबी रेखा का निर्धारण कब किया था? दोस्तों भारत ने भारत में योजना आयोग ने सर्वप्रथम गरीबी रेखा का निर्धारण कब किया था? तो आपको फ्रेंड्स ध्यान रखना है, ये क्या था? उन्नीस सौ बासठ में। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा उन्नीस सौ बासठ में। अगला क्वेश्चन है, भारत में निर्धनता के अनुमान का आधार है। दोस्तों भारत में निर्धनता के निर्धनता के अनुमान का आधार क्या है? आप ध्यान रखेंगे तो प्रति व्यक्ति उपयोग किए गए भोजन के को आधार, भोजन के आधार पर। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गाँवों में अत्यधिक गरीब हैं। तो गाँवों में सर्वाधिक ज़्यादातर गरीब कौन से हैं? तो आपको फ्रेंड्स ध्यान रखना है ये कौन से गरीब हैं, तो छोटे किसान और भूमिहीन कृषक। तो ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो, सी करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है, भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी का मुख्य कारण क्या है? दोस्तों भारत के ग्रामीण क्षेत्र में गरीबी का मुख्य कारण क्या है? तो आप ध्यान रखेंगे, ध्यान रखना है इसमें केवल ए, यानी कि इसमें ऑप्शन निम्न उत्पादित रोजगार, यानी कि केवल ए। तो इस तरह के कौन दोस्तों आपको ध्यान रखना है, इसमें ऑप्शन ए करेक्ट होगा, निम्न उत्पादित रोजगार। तो आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गरीबी उन्मूलन से क्या होना चाहिए? तो गरीबी उन्मूलन में क्या होना चाहिए आपको बताना है। तो फ्रेंड्स क्या होना चाहिए? खेतिहर संबंधी पुनः अभिनिवीकरण होना चाहिए, भू सुधार कानूनों का कड़ी कड़ाई से पालन होना चाहिए, वैज्ञानिक ढंग से खेती की जाए, तो ये इनसे क्या होगा, गरीबी का उन्मूलन हो जाएगा। तो इसमें ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, गरीबी उन्मूलन कब सफल हो सकता है? दोस्तों गरीबी उन्मूलन कब सफल हो सकता है? तो मुद्रास्फीति पर रोक लगे, जनसंख्या कम हो और भ्रष्टाचार कम हो, तो इससे क्या होगा, गरीबी का उन्मूलन हो जाएगा, यानी गरीबी खत्म हो जाएगी। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पशुपालन आज आधार है। दोस्तों पशुपालन आज आधार है, किसका आधार है? ग्रामीण अर्थव्यवस्था का। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन योजना का संक्षिप्त अक्षर है, तो कौन सा है संक्षिप्त रूप? तो इसका है N R N R H H M. Option number हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एन आर एच एम योजना का क्षेत्र है। दोस्तों इसका क्षेत्र कौन सा है? तो आपको ध्यान रखना है ग्रामीण स्वास्थ्य। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ग्रामीण स्वास्थ्य। अगला क्वेश्चन है, एन आर एच एम कब शुरू हुई? दोस्तों ये कब शुरू की गई थी? तो आपको ध्यान रखना है 2005 में। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, ग्रामीण क्षेत्रों में विशेषकर महिलाओं और बच्चों हेतु प्रभावी स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराना मुख्य उद्देश्य है। तो किसका मुख्य उद्देश्य है फ्रेंड्स? आप ध्यान रखेंगे एन आर एच एम का। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सभी गांवों सभी आवासों में बिजली की सुविधा तथा ग, सभी गरीबों को निःशुल्क कनेक्शन योजना उपलब्ध कराना मुख्य उद्देश्य है। दोस्तों ये किसका मुख्य उद्देश्य है आपको ध्यान रखना है। तो ये है राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण योजना का। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, ग्रामीण केंद्र ज्ञान योजना। तो ग्रामीण केंद्र ज्ञान योजना क्या है आपको बताना है। तो ये कृषि विकास से संबंधित है, सही है। किसानों को आधुनिक सूचना प्रौद्योगिकी, दूरसंचार व तकनीक का उपयोग करने के लिए प्रेरित करना, ये भी सही है। नाबार्ड के माध्यम से लागू है, ये भी सही है। तो इसमें ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्रामीण ज्ञान केंद्र योजना कब लागू की गई? दोस्तों ग्रामीण केंद्र योजना कब लागू की गई थी? तो 2005 में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लघु सिंचाई, कृषि की का मशीनीकरण, बागवानी, डेयरी, पोल्ट्री, कीट पालन, बायोगैस आदि गतिविधियों के लिए आसान ऋण उपलब्ध कराना मुख्य उद्देश्य है। दोस्तों ये किसका मुख्य उद्देश्य है आपको ध्यान रखना है, ग्राम श्री योजना के। तो ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संरचनात्मक बेरोजगारी का कारण है। दोस्तों संरचनात्मक बेरोजगारी का कारण क्या है? भारी उद्योग अभिजीत। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस योजना के अंतर्गत सरकार ने ये कृषि नीति अपनाई जिसमें जिसने हरित क्रांति को जन्म दिया? तो किस क्रांति किस हरित क्रांति के अंतर्गत? तो चौथी पंचवर्षीय योजना के। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? दोस्तों भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सहकारी कृषि विपणन संगठन नफेड की स्थापना कब हुई? दोस्तों इसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ अट्ठावन में। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत की कृषि पंचवर्षीय योजना में प्राथमिकता को विकास से हटाकर प्रतिरक्षा की ओर केंद्रित किया गया। दोस्तों कब किया गया? तीसरी पंचवर्षीय योजना में। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हर बार नए सिरे से बजट तैयार करना ये विशेषता है। तो ये विशेषता किसमें? शून्य आधारित बजट की। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्य सरकार को कृषि आय कर कौन समा समानुदेशित करता है? दोस्तों कौन करता है? तो भारत का संविधान। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या की सघनता से क्या तात्पर्य है? फ्रेंड्स जनसंख्या की सघनता से क्या तात्पर्य है आप ध्यान रखेंगे, भूमि जनसंख्या संबंध। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में वित्तीय वर्ष की अवधि कब से कब तक होती है? दोस्तों भारत में वित्तीय वर्ष की अवधि एक अप्रैल से इकतीस मार्च होती है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कृषि आय कर है, तो कृषि आय कर क्या है? तो आप ध्यान रखेंगे तो ये राज्य सूची में है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रच्छन्न बेरोजगारी का अर्थ क्या है? दोस्तों प्रच्छन्न बेरोजगारी का अर्थ क्या है? तो फ्रेंड्स आप इसको ध्यान रखेंगे, प्रच्छन्न बेरोजगारी का क्या अर्थ है? तो जब कोई कार्य में लगे व्यक्तियों की संख्या घटाने पर उत्पादन में कमी ना हो, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में राज्य सरकारों के आगम का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है। दोस्तों सबसे बड़ा महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? तो trade tax, option B correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में आधा प्रदा मंडल का उपयोग प्रथम बार किस योजना के निर्माण में किया गया? दोस्तों किस योजना के निर्माण में किया गया था? तो द्वितीय योजना के। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ग्राम श्री योजना की शुरुआत कब की गई? फ्रेंड्स ग्राम श्री योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो जनवरी 2006 में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मातृ शिशु मृत्यु दर की में कमी लाना तथा सभी महिलाएं महिलाओं एवं बच्चों के स्वास्थ्य सुविधाएं प्रदान करने का करना मुख्य उद्देश्य है। दोस्तों ये किसका मुख्य उद्देश्य है? आशा योजना का। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, आशा योजना। अगला क्वेश्चन है, अपनी मिट्टी पहचानो अभियान भारत के किस राज्य में अप्रैल मई 2013 में चलाया गया? दोस्तों ये किस राज्य में चलाया गया? तो आप फ्रेंड्स ध्यान रखेंगे, ये चलाया गया था उत्तर प्रदेश के अंदर। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश किस किस उत्पादन का सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है? तो किसका उत्पादक नहीं है सबसे बड़ा? तो आप ध्यान रखेंगे फूलों का नहीं है। बाकी गेहूं, आलू, गन्ना, इसमें क्या है? उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में भूमि सेना योजना कब प्रारंभ की गई? दोस्तों उत्तर प्रदेश में भूमि सेना योजना कब प्रारंभ की गई थी? तो आप ध्यान रखेंगे 2005 में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आदर्श जलाशय योजना किस राज्य में लागू की गई? दोस्तों आदर्श जलाशय योजना किस राज्य में लागू की गई? आप ध्यान रखेंगे उत्तर प्रदेश में। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आदर्श जलाशय योजना कब लागू की गई? तो इसे कब लागू किया गया था? आप ध्यान रखेंगे 2006 से ये लागू है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक ग्राम पंचायत में कम से कम एक मुख्य जलाशय विकसित कर जल की व्यवस्था सुनिश्चित करना मुख्य उद्देश्य है। दोस्तों ये किसका मुख्य उद्देश्य है? तो आदर्श जलाशय योजना का। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, छात्राओं हेतु निःशुल्क स्कूली ड्रेस योजना उत्तर प्रदेश में कब लागू की गई? दोस्तों उत्तर प्रदेश में ये कब लागू की गई थी? 2005 में। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में समयग्रस्त भूमि को सुधार कर उपजाऊ बनाते हुए ग्रामीण क्षेत्र में रोजगार के अवसर अवसर उपलब्ध कराना मुख्य उद्देश्य है। दोस्तों ये किसका मुख्य उद्देश्य है? तो आप ध्यान रखेंगे भूमि सेना योजना का। अगला क्वेश्चन है, भारत में जनसंख्या वृद्धि का मुख्य कारण है। तो भारत में जनसंख्या वृद्धि का मुख्य कारण क्या है दोस्तों? आप फ्रेंड्स ध्यान रखेंगे तो अत्यधिक जन्म दर, ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, जनसंख्या वृद्धि का अभ्युदय माना जा सकता है। दोस्तों किसे माना जा सकता है? औद्योगिक क्रांति को। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या वृद्धि ने, तो जनसंख्या वृद्धि ने क्या किया? पर्यावरण संतुलन को बिगाड़ा है, सही बात है। अगला है, नगरों की शोभा को बिगाड़ा है, ये भी क्या है? सही है। बेरोजगारी उत्पन्न की है, ये भी क्या है? सही है। तो इसमें तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जनसंख्या ज्यामितीय अनुपात को से बढ़ती है कि जबकि कृषि उत्पादन गणितीय अनुपात से, किसने कहा? दोस्तों ये कथन किसने कहा था? ये कहा था माल्थस ने। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या वृद्धि ने, दोस्तों जनसंख्या वृद्धि ने नगरीय क्षेत्रों में जल एवं वायु प्रदूषण को बढ़ाया है, सही है। पेयजल की समस्या को बढ़ाया है, ये भी क्या है इसके लिए सही है। यातायात साधनों की वृद्धि से वायुमंडल में carbon dioxide, nitrogen dioxide, sulphur dioxide एवं सीसे की मात्रा बढ़ी है। तो तीनों ही क्या जनसंख्या वृद्धि के कारण हुई है। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या वृद्धि के सकारात्मक उपाय हैं। दोस्तों जनसंख्या वृद्धि के सकारात्मक उपाय कौन से हैं? तो खाद्यान्न उत्पादन करना, औद्योगिक विकास करना, सामाजिक विकास करना, तो इससे क्या होगा? जनसंख्या वृद्धि के सकारात्मक उपाय हो जाएंगे। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या वृद्धि के रोकने में कारगर है। दोस्तों जनसंख्या वृद्धि रोकने में कारगर क्या है? परती भूमि को कृषि योग्य बनाकर उत्पादन बढ़ाए, व्यापार परिवहन विकास पर ध्यान देकर औद्योगिक विकास करे, वनों का बचाव पर ध्यान दे और शिक्षा प्रसार करे। इस ये सब क्या है? जनसंख्या वृद्धि रोकने के कारगर उपाय। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या वृद्धि के नकारात्मक उपाय हैं। तो जनसंख्या वृद्धि के नकारात्मक उपाय कौन से हैं? तो बाल विवाह पर रोक, विलंब से विवाह, परिवार नियोजन, उपरोक्त सभी। तो इन सबसे क्या है? जनसंख्या के ये नकारात्मक उपाय होंगे। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शारदा एक्ट कब पारित हुआ? दोस्तों शारदा एक्ट कब पारित हुआ था? तो आप ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ उनतीस में। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, उन्नीस सौ उनतीस। अगला क्वेश्चन है हमारा, शारदा एक्ट से, दोस्तों शारदा एक्ट से क्या है? बाल विवाह प्रतिबंधित हो गया, प्रतिबंधित हो गया। तो आप ध्यान रखेंगे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली जनसंख्या नीति कब घोषित की गई थी हुई? तो भारत की पहली जनसंख्या नीति कब घोषित हुई थी? उन्नीस सौ छिहत्तर में। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, भारत की दूसरी जनसंख्या नीति कब घोषित हुई? तो भारत की दूसरी जनसंख्या नीति कब घोषित हुई? पंद्रह फरवरी 2002 को। अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत की जनसंख्या है। दोस्तों जनगणना 2011 के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी है? तो आप ध्यान रखेंगे एक अरब इक्कीस करोड़ सात लाख छब्बीस हज़ार तीन सौ बत्तीस। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 2001 से 2011 के मध्य भारत में कुल जनसंख्या बढ़ी है। दोस्तों कितनी जनसंख्या बढ़ी है? आप ध्यान रखेंगे 18 करोड़। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में ग्रामीण क्षेत्रों भा, भा, भारत में ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं, ग्रामीण क्षेत्रों में कितने प्रतिशत लोग रहते हैं? तो आपको ध्यान रखना है तिरासी पॉइंट पैंतीस परसेंट लोग। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, ग्रामीण पेयजल को दूर करने हेतु प्रोग्राम हैं। दोस्तों कौन से प्रोग्राम हैं? तो आप ध्यान रखेंगे, पहला है accelerated rural water supply programme, next है प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना। तो दोनों ही क्या है, ग्रामीण ग्रामीण इलाके में पेयजल को दूर करने हेतु प्रोग्राम। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय संसाधन में काफ़ी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है। दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण इनमें क्या है? भूमि। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्रामीण आवास हेतु महत्वपूर्ण प्रोग्राम है। दोस्तों इनमें महत्वपूर्ण प्रोग्राम कौन से हैं? तो आप ध्यान रखेंगे इंदिरा आवास योजना, ये भी सही है इसके लिए। Innovative scheme for rural housing and habitat development, next है रूरल बिल्डिंग सेंटर। तो तीनों ही क्या है, ग्रामीण आवास हेतु महत्वपूर्ण प्रोग्राम। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, डीआरडीए जिला ग्राम विकास एजेंसी नए रूप में शुरू की गई। दोस्तों ये कब शुरू की गई? तो आप ध्यान रखेंगे 1999 से। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, कॉपोर्ट की गतिविधियों में सम्मिलित है। दोस्तों कॉपोर्ट की गतिविधियों में क्या सम्मिलित है आपको बताना है। तो ग्रामीण तकनीकी, सूक्ष्म वित्त, वाटरशेड डेवलपमेंट, तो ये तीनों ही शामिल है, तो इसमें ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव उत्तर प्रदेश में अंतिम समय में कब हुए थे? दोस्तों इस क्वेश्चन के हिसाब से कब हुए थे आपको ध्यान रखना है, तो 2011 में, लेकिन हाल ही में हो चुके हैं। कब हुए थे? 2021 में। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर हमारा इसमें भी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, समाजवादी समाज की स्थापना का उद्देश्य था। दोस्तों समाजवादी समाज की स्थापना का उद्देश्य कौन सी पंचवर्षीय योजना में था? आपको ध्यान रखना है, दूसरी पंचवर्षीय योजना में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामाजिक न्याय के लिए आर्थिक विकास ये उद्देश्य है। दोस्तों ये किसका उद्देश्य है आपको ध्यान रखना है, तो ये नियोजन का उद्देश्य है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में रोलिंग प्लान कहाँ कहा जाता है? भारत में रोलिंग प्लान कहा जाता है तो किसे कहा जाता है आपको ध्यान रखना है, तो 1978 से तिरासी की अवधि को। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, प्लान्ड इकोनॉमिक्स ऑफ इंडिया पुस्तक लिखी। दोस्तों ये पुस्तक किसने लिखी थी? तो आपको ध्यान रखना है सर एम विश्वेश्वरैया ने, विश्वेश्वरैया ने। ऑप्शन नंबर हमारे इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में कुल तिलहन उत्पादन में सर्वाधिक हिस्सा होता है। दोस्तों किसका हिस्सा होता है सर्वाधिक? तो सबसे ज़्यादा होता है मूंगफली का। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व बैंक की स्थापना की गई थी। फ्रेंड्स विश्व बैंक की स्थापना कब की गई थी? 1945 में। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत किस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ का सदस्य बना? दोस्तों भारत आईएमएफ का सदस्य कब बना था? तो उन्नीस सौ सैंतालीस में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में सहकारिता आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? दोस्तों भारत में सहकारिता आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो 1904 में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस पंचवर्षीय योजना काल में कृषि उत्पादन में वृद्धि में वृद्धि कर ऋणात्मक रही? दोस्तों किसमें रही? आपको ध्यान रखना है तीसरी पंचवर्षीय योजना में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस प्रदेश को एशिया के अंडे की टोकरी की संज्ञा दी जाती है? दोस्तों किसे दी जाती है? आपको ध्यान रखना है आंध्र प्रदेश को। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि सर्वाधिक अंडों का उत्पादन यही होता है, तो आप इसको ध्यान रखेंगे आंध्र प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, भारत में योजना आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? दोस्तों भारत में योजना आयोग के प्रमुख उपाध्यक्ष कौन थे? तो आप ध्यान रखेंगे J L Nanda, G L Nanda. Option number C correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में कृषि सुधार कार्यक्रम लागू किए जाने का प्रमुख उद्देश्य क्या था? दोस्तों प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो आप ध्यान रखेंगे कृषि से मध्यस्थों एवं शोषण को शोषण की समाप्ति करना। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में उर्वरकों पर केंद्र द्वारा अनुदान किया जाना कब से प्रारंभ किया गया था? दोस्तों ये कब से प्रारंभ किया गया था? 1977 से। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसी अल्प विकसित देश के लिए निम्न में से कौन सी विशेषता लागू होती है? दोस्तों कौन सी विशेषता लागू होती है आप ध्यान रखेंगे, तो प्रति व्यक्ति आय का निम्न स्तर। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ऐसा एक मिशन है जिसका उद्देश्य जनसंख्या हस्तांतरण किए बिना आर्थिक विकास को प्रेरित करना है, कहलाता है। दोस्तों ये क्या कहलाता है? आपको ध्यान रखना है पी ओ आर ए, यानी कि provision of urban amenities of in rural area. तो आप इसको ध्यान रखेंगे, इसकी फुल फॉर्म भी। तो अगला क्वेश्चन है, provision of urban amenities in rural area का पूरा ना पूरा रूप किसका है? तो ये किसका पूरा रूप है? तो ये पूरा यानी कि शॉर्ट फॉर्म पूरा होती है, आप इसको ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गांव को रिंग रोड से जोड़े जाने पर पूरे रास्ते पर संचार, स्वास्थ्य एवं आवासीय सुविधाएं उपलब्ध कराकर उन्हें शहरी शहरों के करीब लाना ये अवधारणा है। दोस्तों ये किसकी अवधारणा है? तो ये पूरा की। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, पूरा योजना निम्न में से क्या शामिल है? दोस्तों इनमें से क्या शामिल है इसके अंतर्गत? तो कृषि एवं खाद्य संस्करण, विश्वसनीय गुणवत्तापूर्ण विद्युत आपूर्ति, सभी के लिए शिक्षा एवं स्वास्थ्य तथा ग्रामीण क्षेत्रों में सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी का तकनीकी का विस्तार। तो इसमें तीनों ही शामिल हैं, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों को पंचायतों के गठन का निर्देश दिया है? तो ये आर्टिकल 40 में दिया गया है, आपको पता ही होगा। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संविधान की किस अनुसूची अनुसूची में प्रविष्ट पाँच में पंचायतों को शामिल करके इसके संबंध में कानून बनाने के अधिकार किस राज्य को, किस अधिकार राज्य को दिया गया है? तो किसके अंतर्गत दिया है आप ध्यान रखेंगे, तो ये दिया है सात के, ऑप्शन थ्री करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्वतंत्रता प्राप्ति के तुरंत बाद केंद्र सरकार ने पंचायती राज एवं सामुदायिक विकास मंत्रालय की स्थापना की, इसके मंत्री किसे बनाया गया? दोस्तों इसके मंत्री किसे बनाया गया था? तो आप ध्यान रखेंगे ये बनाया गया था एस के डे को। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब लागू किया गया? फ्रेंड्स सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब लागू किया गया था? तो आप इसको ध्यान रखेंगे दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय प्रसार सेवा प्रारंभ की गई। दोस्तों राष्ट्रीय प्रसार सेवा कब प्रारंभ की गई थी? तो आप ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ तिरपन में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, पंचायती राज के गठन के संबंधित समिति थी। दोस्तों कौन सी समिति थी? तो आप ध्यान रखेंगे ये थी बलवंत राय मेहता समिति। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज का गठन हुआ। तो पंचायती राज का गठन कब हुआ था? दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में राजस्थान के नागौर जिले से। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ सतहत्तर में पंचायती राज से संबंधित समिति गठित की गई। दोस्तों ये किसके द्वारा गठित की गई थी? तो बलवंत राय के नेतृत्व में। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन पंचायती राज से संबंधित समिति है? तो कौन सी समिति है? डॉक्टर पी बी यानी पी के मेहता, बी के राव समिति, और इसमें दोस्तों तीनों ही ऑप्शन करेक्ट होंगे, पी के थोंगन समिति और एल ए सिंह बी समिति, ये तीनों ही क्या है? पंचायती राज से संबंधित है। तो इसमें ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, चौहत्तरवां संविधान संशोधन संबंधित था। दोस्तों चौहत्तरवां संविधान किससे संबंधित था? तो दोस्तों यह तिहत्तरवां होना चाहिए, तो ये था, इसकी जगह चौहत्तर की जगह तिहत्तरवां होना चाहिए। तो ये किससे संबंधित था? पंचायती राज से। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है तिहत्तरवां संविधान संशोधन, तो ये चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को प्रवर्तित हुआ। पंचायती राज से संबंधित था, ये भी सही है। संविधान के भाग नौ को पुनः जोड़कर सोलह नए अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस से दो सौ तैंतालीस रा तक पंचायतों के गठन, कार्य तथा निर्वाचन का वर्णन किया गया है। तो ये तीनों ही इसके तिहत्तरवें संविधान संशोधन के बारे में सही है, तो आप ध्यान रखेंगे, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रति एक हज़ार पुरुषों के अनुपात में स्त्रियों की संख्या कितनी है, ये कहा जाता है। दोस्तों इसे हम क्या कहते हैं, लिंग अनुपात। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में भ्रूण लिंग का परीक्षण की विधि कब आई? तो भारत में ये दोस्तों कब आई थी? तो आप ध्यान रखेंगे ये आई थी उन्नीस सौ तिहत्तर में। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सत्य कथन चुने, तो उनमें से आपको सत्य कथन चुनना है। केरल एक ऐसा राज्य है जहाँ लिंगानुपात अनुकूल है, सही बात है। पादुचेरी एक ऐसा राज्य है जहाँ लिंगानुपात संतुलित है, ये सही है। हरियाणा में लिंगानुपात सबसे खराब है, ये भी सही है। तो उनमें इसमें तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भ्रूण हत्या से भविष्य में तो स्त्री पुरुष का अनुपात गिरेगा, सही है। शादी विवाह में अड़चने आएंगी, ये भी सही है। बहुपति प्रथा तथा वेश्यावृत्ति को बढ़ावा मिलेगा, ये भी सही है। तो भ्रूण हत्या के बारे में ये तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भ्रूण स्त्री भ्रूण हत्या का प्रमुख कारण है। तो इसमें पहला है बेटे की एक अदद चाहत, बेटे की बेटा वंश वृद्धि में सहायक होता है का ये विचार, बेटा परिवार की शक्ति का प्रतीक है ये विचार। तो तीनों ही क्या हैं, स्त्री भ्रूण हत्या के प्रमुख कारण हैं। तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भ्रूण परीक्षण पर प्रतिबंध संबंधी अधिनियम भारत में कब लागू किया गया? दोस्तों ये अधिनियम कब लागू किया गया था? तो आपको ध्यान रखना उन्नीस सौ चौरानवे में। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस संशोधन द्वारा अनुच्छेद इक्यावन का में अंतः स्थापित कर नागरिकों से कहा गया है कि वे ऐसी प्रथाओं को त्याग करें, परित्याग करें जो स्त्रियों के समान विरुद्ध हो। तो ये किस संविधान संशोधन में हुआ था? तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ये था बयालीसवें संविधान संशोधन में। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, महिला व बाल विकास विभाग का गठन किया गया। दोस्तों महिला बाल महिला व बाल विकास का विभाग का गठन कब किया गया था? तो आप ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ पिचासी में। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार कितनी है? दोस्तों कितनी है? तो आप ध्यान रखेंगे उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जनगणना की फाइनल आंकड़े उत्तर प्रदेश के अनुसार हैं। तो ग्रामीण जनसंख्या पंद्रह करोड़ तिरपन लाख सत्ताईस हज़ार दो सौ अठहत्तर है। शहरी जनसंख्या चार करोड़ चवालीस लाख पचानवे हज़ार तिरसठ है। दो हज़ार एक दो हज़ार ग्यारह में कुल जनसंख्या में वृद्धि तीन करोड़ छत्तीस लाख चौदह हज़ार चार सौ बीस है। तो ये तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे उत्तर प्रदेश की जनगणना के लिए। तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, जनगणना 2011 अंतिम आंकड़े उत्तर प्रदेश के। तो सर्वाधिक ग्रामीण आबादी वाला जिला प्रयागराज इलाहाबाद है, सही है। सर्वाधिक शहरी आबादी वाला जिला जौनपुर है, ये भी सही है। प्रति वर्ग किलोमीटर आबादी के घनत्व में नंबर एक जिला गाजियाबाद है, ये भी सही है। तो इसमें ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है 2011 जनगणना उत्तर प्रदेश अंतिम आंकड़े। तो सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला ललितपुर है, तो ये भी सही है। नगरीय क्षेत्र में सबसे अधिक लिंगानुपात वाला जिला जौनपुर है, तो ए और बी दोनों सही है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से क्या सही है? तो इनमें से आपको बताना है क्या सही है। तो दहेज निषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ में आया, सही है। अनैतिक व्यापार निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ में आया, ये भी सही है। स्त्री अपशिष्ट निरूपण निषेध अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में आया, तो तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, सती प्रथा निरोधक अधिनियम कब बना? दोस्तों सती प्रथा निरोधक अधिनियम कब बना? उन्नीस सौ सतासी में। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड कब बना? दोस्ती दोस्तों केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड कब बना? आप ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ तिरपन में। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, national credit fund for women राष्ट्रीय महिला कोष कब बना? दोस्तों national credit fund for women ये कब बना? तो आप ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ तिरानवे में। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना कब हुई? दोस्तों राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ बानवे में। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महिला आयोग के कार्य हैं। दोस्तों राष्ट्रीय महिला आयोग के इनमें से क्या कार्य हैं? तो महिला अधिकारों की हनन की जांच करना, महिलाओं को प्रभाव महिलाओं को प्रभावित करने वाले संवैधानिक प्रावधानों की समीक्षा करना। तो इसमें दोनों ही ऑप्शन करेक्ट होंगे, और ए और बी दोनों। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में किस वर्ष महिला सशक्तिकरण भारत में किस वर्ष को महिला सशक्तिकरण वर्ष घोषित किया गया? तो कौन सा किया गया था फ्रेंड्स, आप ध्यान रखेंगे। तो ये किया था 2001 को। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, महिलाओं के महिलाओं को पंचायतों में तैंतीस परसेंट का आरक्षण दिया गया था, तो ये तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसार दिया गया था। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक गेहूं कहाँ पैदा होता है? दोस्तों उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक गेहूं कहाँ पैदा होता है? गोरखपुर में। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस अपरदन को किसान की मौत कहा जाता है? दोस्तों परत अपरदन को किसान की मौत कहा जाता है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में कौन सी मिट्टी सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है? तो कौन सी पाई जाती? जलोढ़ मिट्टी। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र है। दोस्तों उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? तो तराई क्षेत्र। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र है, तो कौन सा क्षेत्र है? पश्चिमी गंगा मैदान। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी सोनाई तथा तैमूर पहाड़ियाँ किस जिले में स्थित हैं? दोस्तों ये किस जिले में स्थित है? तो मिर्जापुर सोनभद्र में। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शीत ऋतु में किस क्षेत्र का तापमान सबसे कम रहता है? दोस्तों किस क्षेत्र का रहता है? तो पश्चिमी गंगा का। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की जलवायु है, तो उत्तर प्रदेश की किस प्रकार की जलवायु है? समशीतोष्ण उष्ण कटिबंधीय। ऑप्शन इसमें हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कृषि जोतों के औसत अनुसार घटते क्रम में क्षेत्र क्रमशः हैं, तो सबसे ज़्यादा मतलब आपको घटते क्रम में से बताना है, तो सबसे ज़्यादा पूर्वी में, फिर पश्चिमी, फिर केंद्रीय, फिर बुंदेलखंड। तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में विकेंद्रित नियोजन प्रणाली शुरू की गई थी। दोस्तों ये कब शुरू की गई थी? तो उन्नीस सौ बयासी में। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में जिला नियोजन समिति का गठन कब किया गया था? फ्रेंड्स ये कब किया गया था? उन्नीस सौ निन्यानवे में। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में जमींदारी उन्मूलन के लिए प्रथम कानून कब बना? दोस्तों ये कब बना था? तो उन्नीस सौ पचास में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश के में किस प्रकार की मृदा का मृदा अपरदन अधिक होता है? दोस्तों किस प्रकार का मृदा अपरदन अधिक होता है उत्तर प्रदेश में? तो जलीय अपरदन। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला अपनालिका अपरदन से अपनालिका अपरदन से अधिक प्रभावित है? तो ये कौन सा है? इटावा। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सिंचाई का सबसे बड़ा साधन है, तो उत्तर प्रदेश के अंदर सिंचाई का सबसे बड़ा साधन क्या है? नलकूप। तो सबसे ज़्यादा सिंचाई उत्तर प्रदेश में नलकूप से होती है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में कुल कृषि भूमि में कितने प्रतिशत भूमि पर सिंचाई की व्यवस्था है? दोस्तों कितने प्रतिशत पर है? अठहत्तर पॉइंट आठ परसेंट पर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आत्मा किसे किससे संबंधित है? दोस्तों ये आत्मा किससे संबंधित है? तो कृषि से संबंधित है। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश का बाराबंकी जनपद प्रसिद्ध है, तो ये अफीम की खेती के लिए प्रसिद्ध है बाराबंकी। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में लंगड़े आम के लिए प्रसिद्ध है, तो कौन है? प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में पशुपालन विभाग स्थापित हुआ। दोस्तों ये कब स्थापित हुआ था? तो आप ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ चवालीस में। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में ऑपरेशन फ्लड प्रथम उन्नीस सौ तिहत्तर में शुरू किया गया, तो ये किस जिलों से शुरू हुआ था? तो ये वाराणसी, बलिया, मेरठ यानी तीनों जिलों से स्टार्ट हुआ था, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा जनपद उत्तराखंड, हरियाणा तथा हिमाचल प्रदेश के साथ सीमा बनाता है? दोस्तों कौन बनाता है? सहारनपुर। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के भाबर क्षेत्र में किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? तो किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? कंकरीली और पथरीली। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? दोस्तों किस सर्वाधिक वर्षा उत्तर प्रदेश के किस जिले में होती है? तो आपको ध्यान रखना है गोरखपुर में। और सबसे कम कहाँ होती है? मथुरा में। आप ये भी ध्यान रखेंगे। इसमें ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र आगकल्प की प्राचीनतम शैलों से निर्मित है? दोस्तों कौन सा क्षेत्र निर्मित है? बुंदेलखंड। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के भाबर क्षेत्र में किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? दोस्तों किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? भूल, तो उसमें या भूल मिट्टी जिसे कहेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का में उत्तर प्रदेश का भारत में भारत के राज्यों में स्थान है। तो कौन सा स्थान है? चौथा। तो इसमें चौथा ऑप्शन नहीं है, आप ध्यान रखेंगे। चौथा स्थान है, सबसे ज़्यादा सबसे बड़ा राजस्थान है, उसके बाद हमारा मध्य प्रदेश, फिर महाराष्ट्र, फिर यूपी। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना कब शुरू की गई? दोस्तों उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना कब शुरू की गई थी? 18 जून 2013 से। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। दोस्तों कहाँ की गई? पंतनगर, जो कि उत्तराखंड के अंदर है, तो इसमें ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश की प्रमुख फसलें हैं। तो इसमें आपसे पूछा गया उत्तर प्रदेश की प्रमुख फसलें हैं, तो इसमें भी दोस्तों सब सभी होना चाहिए था। तो इसमें ऑप्शन कौन सा दिया है? ऑप्शन नंबर इसमें डी दिया है, खाद्य फसल नकदी फसल होना चाहिए यहाँ, तो डी ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, लाल मिट्टियाँ पाई जाती हैं। लाल मिट्टियाँ पाई जाती हैं तो मिर्जापुर और लाल मिट्टी पाई जाती है मिर्जापुर और झांसी में। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में उगाई गई निम्न फसलों में से में से सब किसकी अवधि न्यूनतम है? दोस्तों सबसे न्यूनतम अवधि किसकी है? तो आप ध्यान रखेंगे मूंग की। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश अग्रणी उत्पादक है। दोस्तों उत्तर प्रदेश किसका अग्रणी उत्पादक है? तो गेहूं, गन्ना और आलू, इन सब में क्या है? उत्तर प्रदेश का पहला स्थान है। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश किस उत, किस उत्पादन का सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है? तो गेहूं का है, गन्ने का भी है, फूलों का नहीं है, आलू का है। तो इसमें ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, फूलों का नहीं है। अगला क्वेश्चन है, ललित किस फल की उन्नत किस्म है? दोस्तों ललित किस फल की उन्नत किस्म है? तो आप ध्यान रखेंगे अमरूद की। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस फसल के उत्पादन में उत्तर प्रदेश देश में प्रथम स्थान पर नहीं है? दोस्तों किसके उत्पादन में नहीं है? तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, जौ के उत्पादन में। तो आप इसको ध्यान रखेंगे।
दोस्तों इसमें जौ नहीं चावल होना चाहिए, चावल के में आप ध्यान रखेंगे चावल होना चाहिए इसमें। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश को कितने शस्य जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? तो कितने जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? तो आप ध्यान रखेंगे नौ में। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश की प्रमुख तिलहनी फसल है। तो उत्तर प्रदेश की प्रमुख तिलहनी फसल कौन सी है? तो आप ध्यान रखेंगे कौन सी है? राई सरसों। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में उत्तर प्रदेश अग्रणी उत्पादक है। दोस्तों इनमें से अग्रणी उत्पादक यानी पहले नंबर पर किसमें है? जौ में। तो ऑप्शन के हिसाब से इसमें जौ में पहले स्थान पर है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का सबसे सबसे महत्वपूर्ण नकदी फसल कौन सी है? तो कौन सी है? इसी क्वेश्चन है गन्ना। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश का प्रमुख वाणिज्यिक फसल है। तो उत्तर प्रदेश की प्रमुख वाणिज्यिक फसल कौन सी है? Jute. Option number B correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो दोस्तों इसमें भी शायद गन्ना होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कृषि श्रम उत्पादकता सर्वाधिक है। तो कृषि श्रम उत्पादकता सर्वाधिक किसमें है? आपको फ्रेंड्स ध्यान रखना है, तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सीमांत कृषक किन्हें कहा जाता है? तो उत्तर प्रदेश में सीमांत कृषक किसे कहा जाता है? तो आप ध्यान रखेंगे, तो ये कहा जाता है एक हेक्टेयर से कम भूमि वाले को। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उस जनपद को चिन्हित कीजिए जिसमें जानवरों के लिए पॉलीक्लिनिक नहीं है। तो किसमें नहीं है? झांसी में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में खरीफ फसल की बुआई होती है। दोस्तों उत्तर प्रदेश में खरीफ फसल की बुआई कब होती है? तो जून जुलाई में इसकी बुआई होती है और मार्च अप्रैल में इसको काट लिया जाता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में उत्तर प्रदेश जिस पैदावार का सबसे बड़ा उत्पादक है तो वो है, तो किसका है? खाद्यान्न उत्पादन का। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आंवले का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला उत्तर प्रदेश का जिला है, तो कौन सा जिला है? आप ध्यान रखेंगे Pratapgarh. Option number B correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की प्रमुख वाणिज्यिक उपज कौन सी है? दोस्तों कौन सी है? गन्ना। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में दिया सिलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र है, तो कौन सा है? बरेली। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर दोस्तों कौन सी है? शारदा नहर। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गत 25 वर्षों में नलकूप द्वारा सिंचाई का सर्वाधिक शानदार विकास हुआ है, तो उत्तर प्रदेश में ये कहाँ पर हुआ है? तो सरयू पार मैदान में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें सी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको भी ध्यान रखेंगे।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो इनमें से आपको बताना है कौन सा सम्मिलित नहीं है। तो जौनपुर सई नदी के किनारे, ये इसके से सम्मिलित नहीं है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, फुलर झील भारत के किस राज्य में स्थित है? तो फुलर झील उत्तर प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा और उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले में, आप ये भी ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे में पंचायती राज के विभिन्न स्तरों पर कितनी महिलाओं के लिए कितना आरक्षण दिया गया है? तो कितना दिया गया है? एक बटा तीन यानी कि तैंतीस percent. Option number A correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं की भागीदारी किस प्रकार सुनिश्चित हो सकती है? दोस्तों किस प्रकार सुनिश्चित हो सकती है? तो उनमें जागरूकता पैदा कर, उनको शिक्षित कर, उनको उचित प्रशिक्षण देकर। तो ये तीनों ही वजह से महिलाओं की भागीदारी पंचायती राज संस्थाओं में बढ़ सकती है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में पंचायतों की समस्या समस्या है नियोजन तथा क्रियान्वयन के अनुभव का अभाव, ये भी सही है। महिलाओं का योगदान उनकी शिक्षा स्तर के समान नहीं और वित्तीय समस्या, ये तीनों ही क्या है? उत्तर प्रदेश में पंचायतों की समस्या है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, भारत में नया पंचायती राज अधिनियम कब लागू हुआ? तो ये पंचायती नया नया अधिनियम कभी लागू नहीं हुआ है, तो इसमें ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत स्थानीय स्वशासन हस्तांतरित विषय घोषित किया गया है? तो किस नियम से? उन्नीस सौ उन्नीस अधिनियम के अंतर्गत। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस नगर में नगर महापालिका कार्यरत नहीं है? दोस्तों कहाँ पर नहीं है? जौनपुर में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में नगर पालिकाओं पर निरीक्षण शक्ति किसे दी गई है? दोस्तों ये किसे दी गई है? तो आप ध्यान रखेंगे मंडल आयुक्त को। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में निम्न में से कौन राज्य सरकार के सीधे नियंत्रण में होती है? दोस्तों कौन होती है? तो इनमें से तो कोई नहीं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में नगर पालिका के राजस्व में सम्मिलित है। दोस्तों उत्तर प्रदेश के नगर पालिका में क्या सम्मिलित है? तो राज्य सरकार से प्राप्त अनुदान। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त प्रांत उत्तर प्रदेश नगर पालिका अधिनियम कब बना? दोस्तों ये कब बना था? तो उन्नीस सौ दस में, उन्नीस सौ पंद्रह में, उन्नीस सौ सोलह में। तो इसमें आप ध्यान रखेंगे, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में नगर से नगर सेवाओं की एक एक अत्यधिक व्यापक योजना अंगीकार की गई। दोस्तों कब की गई? उन्नीस सौ अड़सठ में। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस अधिनियम में स्थानीय सूची में नगर पालिकाओं को कर वसूल करने का अधिकार दिया गया है? दोस्तों किस सूची में दिया गया है? तो 1935 के अधिनियम में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्वतंत्रता पूर्वक उत्तर प्रदेश सरकार ने स्थानीय स्वशासन समिति नियुक्त की थी। दोस्तों कब की थी? 1938 में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जिलाधीश तथा मंडल आयुक्त स्थानीय विकास के कार्यों कार्य में तनिक भी रुचि नहीं रखते, उपयुक्त रिपोर्ट किसने दी? दोस्तों ये किसने दी थी? तो स्थानीय स्वशासन समिति उत्तर प्रदेश उन्नीस सौ अड़तीस में ये रिपोर्ट दी गई थी। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में निम्न में से किस जगह पर नगर महा नगर महापालिका नहीं है? दोस्तों कहाँ पर नहीं है इनमें से? फतेहपुर में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में स्थानीय नगर निकाय की कमियां हैं, तो कौन सी है? निम्न वेतनमान, ये भी सही है, वित्तीय साधनों की कमी है, राज्य सरकार का हस्तक्षेप है। तो तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में नगर पालिका की मुख्य विवेकाधीन कर्तव्य है, तो मास्टर प्लान तैयार करना, ये भी सही है, सीबीएच के निस्तर निस्तारण के लिए फॉर्म या कारखाना स्थापित करना, ये भी सही है, और जनगणना करना। तो ये तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे, उपरोक्त सभी, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में प्रत्येक नगर पालिका को उन्नीस सौ चौरानवे के संशोधन के पश्चात किस नियम से जाना जाता है? दोस्तों किस नियम से जाना जाता है? तो आप ध्यान रखेंगे, ये नगर पालिका परिषद के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नगर पालिका में पदेन सदस्यों में कौन कौन से सदस्य सम्मिलित हैं? दोस्तों कौन कौन सम्मिलित हैं? लोकसभा सदस्य, राज्यसभा सदस्य, अगला है राज्य विधानसभा विधान परिषद के सदस्य, अगला है राज्य सरकार द्वारा नामित सदस्य। तो इसमें सभी शामिल हैं, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में नगर पंचायत में राज्य सरकार राज्य सरकार कितने व्यक्तियों को नामित कर सकती है? दोस्तों कितने सदस्यों को कर सकती है? दो से तीन सदस्यों को। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश लोक आयुक्त अथवा उप लोक आयुक्त अधिनियम कब बनाया गया? फ्रेंड्स ये कब बनाया गया था? उन्नीस सौ पिछहत्तर में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के प्रथम लोक आयुक्त थे। दोस्तों उत्तर प्रदेश के प्रथम लोक आयुक्त कौन थे? विशंबर दयाल। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में लोक आयुक्त तो निम्नलिखित की जांच कर सकता है। दोस्तों किसकी जांच कर सकता है? प्रदेश में मंत्रीगण की कर सकता है, विधानमंडल के सदस्य की कर सकता है, शासन के सभी अधिकारी और कर्मचारियों की कर सकता है। तो इसमें ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश राज्य का सचिवालय स्थित है। तो उत्तर प्रदेश राज्य का सचिवालय कहाँ स्थित है? लखनऊ में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में औद्योगिक विकास सार्वजनिक दर्जा किया गया, तो कब किया गया? आपको ध्यान रखना है छठी पंचवर्षीय योजना में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में किस वर्ष से न्यायिक दंड अधिकारियों को शासन की अधीनता से मुक्त करके उच्च न्यायालय के नियंत्रण में कर दिया गया है? दोस्तों कब कर दिया गया है? उन्नीस सौ सड़सठ में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में राजस्व का सर्वोच्च न्यायालय है। उत्तर प्रदेश में राजस्व का सबसे सर्वोच्च न्यायालय कौन सा होता है? तो आपको ध्यान रखना है राजस्व परिषद। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, राजस्व परिषद। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश सेवा लोक सेवा आयोग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इनमें से कौन सा कथन सत्य है? पहला है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रयागराज में स्थित है, ये सही है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष सहित सात सदस्य पद स्थापित हैं, ये भी सही है। अगला है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के चेयरमैन को संविधान द्वारा संरक्षण है, तो ये भी सही है। तो इसमें ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में निम्न में से कौन सी कौन ग्राम स्तरीय कर्मचारी है? तो कौन है आपको ध्यान रखना है। तो ग्राम विकास अधिकारी, पंचायत सचिव, महिला स्वास्थ्य रक्षिका, तो ये तीनों ही क्या है? ग्राम स्तरीय कर्मचारी। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में जिला ग्राम विकास अधिकरण का सचिव होता है। दोस्तों कौन होता है? तो परियोजना निदेशक। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, परियोजना निदेशक। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में प्रत्येक जिले में स्थित विकास भवन का सचिव होता है। दोस्तों कौन होता है? तो आप ध्यान रखेंगे, ये होता है परियोजना निदेशक। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था प्रारंभ हुई। तो उत्तर प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था कब प्रारंभ हुई? उन्नीस सौ उनसठ में। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में एकीकृत ग्राम विकास कार्यक्रम कब चलाया गया? फ्रेंड्स ये कब चलाया गया था? तो 2 अक्टूबर 1980 को। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। तो इसमें जोड़े मिलान करना है दोस्तों आपको। तो इसमें पहला है ट्राइसेम योजना, तो ट्राइसेम योजना कब हुई? उन्नीस सौ उनासी में। अगली है जवाहर रोजगार योजना, तो जवाहर रोजगार योजना कब हुई? तो ये उन्नीस सौ नवासी में। अगली है ग्रामीण भूमिहीन रोजगार योजना उन्नीस सौ तिरासी में। तो इसमें तीनों ही मैच हैं। ऑप्शन नंबर इसमें हमारा कौन सा करेक्ट हो जाएगा? एक दो तीन चार, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा इसमें।
एक दो तीन चार किसमें आएगा? सी, सी में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में ग्राम पंचायत के प्रधान का चुनाव किस पद्धति से होता है? दोस्तों ये किस पद्धति से होता है आपको ध्यान रखना है, प्रत्यक्ष चुनाव पद्धति से, यानी डायरेक्टली वोट करा जाता है। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में क्षेत्र समिति के मुखिया को क्या कहा जाता है? दोस्तों इसे क्या कहा जाता है आप ध्यान रखेंगे, प्रमुख। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में पंचायतों के बजट का निरीक्षण परिनिरीक्षण करने तथा उन्हें सुझाव देने का अधिकार है। दोस्तों ये अधिकार किसको होता है आप ध्यान रखेंगे, क्षेत्र पंचायत को। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में क्षेत्र समिति का मुख्य प्रशासनिक अधिकारी होता है। दोस्तों कौन होता है? तो खंड विकास अधिकारी। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में खंड विकास अधिकारी के संबंध में निम्न में से क्या सत्य है? दोस्तों इनमें से क्या सत्य है? तो वो अपने कार्यालय का प्रमुख है, ये भी सही है। खंड स्तर पर कार्य करने वाले प्रसार अधिकारियों का अगुआ है, ये भी सही है। पंचायत समिति का सचिव होता है, ये भी सही है। तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में निम्न में से कौन सा कौन सर्वाधिक शक्तिशाली है? दोस्तों कौन सर्वाधिक शक्तिशाली है? तो पंचायत समिति। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में जिला पंचायत का कार्य हैं। तो उत्तर प्रदेश में जिला पंचायत के कार्य क्या हैं? पंचायत समितियों के बजटों का परीक्षण व अनुमोदन करना, ये भी सही है। पंचायत समितियों द्वारा तैयार की गई योजनाओं को सामान्यवत करना, ये भी सही है। अगला है, पंचायत समितियों को कुशलतापूर्वक कार्य करने के संबंध में निर्देश जारी करना, तो ये भी इसके बारे में सही है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में जिला पंचायत में जिलाधिकारी के निम्न में से किस तरह अपनी भूमिका अदा करता है? तो किस तरह करता है? तो वो स्थायी समितियों की बैठकों में भाग ले सकता है, सही है। स्थायी समितियों में मत देने का अधिकार उसे नहीं है, तो इसमें दोनों ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे, ए और बी दोनों। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में क्षेत्र पंचायत तथा जिला परिषदों के लेखों का परीक्षण करता है। दोस्तों कौन करता है? तो स्थानीय निधि का लेखा परीक्षक, स्थानीय निधि लेखा परीक्षक। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में खंड विकास अधिकारी होता है। दोस्तों उत्तर प्रदेश में खंड विकास अधिकारी कौन होता है? तो आपको ध्यान रखना है सामान्य वेग, सामान्य ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में पंचायत समिति का कार्यकाल होता है। दोस्तों पंचायत समिति का उत्तर प्रदेश के अंदर कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्ष। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में पंचायती राज की कमियां हैं। तो उत्तर प्रदेश में पंचायती राज की कमियां क्या हैं? साधनों का अभाव होता है, समुचित शक्तियों का अभाव होता है, ये भी सही है। कार्यलिपि सहायता का अभाव होता है, तो इसमें ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में पंचायत समिति के विभिन्न विभागों के अधिकारी होते हैं। दोस्तों कौन होते हैं? तो विशेषज्ञ होते हैं। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में पंचायत समिति का अध्यक्ष चुना जाता है। दोस्तों किसे चुना जाता है? तो सॉरी, कैसे चुना जाता है आपसे ये पूछा है, तो अप्रत्यक्ष रूप से, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश में ग्राम पंचायतों के बजटों का परिनिरीक्षण करती है। दोस्तों कौन करती है? तो आपको ध्यान रखना है पंचायत समिति, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में खंड विकास अधिकारी होता है। दोस्तों कौन होता है? क्षेत्रीय प्रशासक, तो इसमें ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में खंड विकास अधिकारी के कार्य हैं। दोस्तों क्या कार्य हैं आपको ध्यान रखना है। समिति के कार्यकलापों को कर्मचारियों का निरीक्षण, नियंत्रण तथा निर्देशन, ये सही है। अगला, पंचायत समिति की ओर से अपने खंड की पंचायतों का वित्तीय समिति का निरीक्षण करना। अगला है समाज सम, पंचायत समिति के कोष से धन निकालना तथा वितरण करना, ये भी सही है। तो इसमें ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपयोग सभी, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में प्रसार अधिकारियों के दल का अगुआ कहा जाता है। दोस्तों किसे कहा जाता है? तो खंड विकास अधिकारी को, ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश में ग्राम सभा के कार्य हैं। तो उत्तर प्रदेश में ग्राम सभा के कार्य कौन कौन से? पंचायत के लेखा का, लेखों का, लेखा का वार्षिक वितरण तथा लेखा परीक्षण की रिपोर्ट पर विचार करना तथा पंचायत द्वारा किए गए कार्यों का पुनरीक्षण करना, तो ये भी सही है। पंचायत द्वारा निर्मित वार्षिक बजट का विचार करना, ये भी सही है। तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, परीक्षा बांध किस नदी पर अवस्थित है? दोस्तों परीक्षा बांध किस नदी पर अवस्थित है उत्तर प्रदेश के अंदर? तो आप ध्यान रखेंगे केन नदी पर, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? दोस्तों उत्तर प्रदेश में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो आप ध्यान रखेंगे Ramganga, option number D correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सी नदी उत्तर प्रदेश में नहीं बहती है? तो इसी क्वेश्चन है, झेलम नहीं बहती है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों ये हमने डिस्कस करे gram samaj एवं विकास के 400 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिसमें हमने पूजा पब्लिकेशन की बुक के क्वेश्चन डिस्कस किए। आई होप आपको अपने एग्जाम में के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और ये मास्टर वीडियो एक घंटे से ज़्यादा की वीडियो बन चुकी है, तो आप इस वीडियो को जब भी आप प्रैक्टिस करें तो और अच्छे से देखें। इसके Pdf के क्वेश्चन आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और इसी तरह से हमें सपोर्ट करते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।